हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास टेंथ Biology के चैप्टर Control & Coordination का एक और नया टॉपिक, और वो न्यू टॉपिक है reflex actions. प्रीवियस लेक्चर्स में हमने ये चैप्टर पढ़ना स्टार्ट कर दिया था और अब तक हमने इस चैप्टर के कई सारे अमेजिंग टॉपिक्स को डिस्कस कर भी लिया है। जैसे कि हमने शुरुआत करी थी cells of nervous system topic के साथ, जहां पर हमने न्यूरॉन्स के बारे में पढ़ाई करी थी। एक टिपिकल न्यूरॉन का स्ट्रक्चर मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया था, राइट। उसके अलावा फिर हमने बात करी थी इम्पल्स के ऊपर, इम्पल्स का जनरेशन, कंडक्शन, ट्रांसमिशन, ये सब कुछ मैंने आपको अच्छे से समझा दिया था। इनफैक्ट प्रीवियस लेक्चर में हमने ह्यूमन नर्वस सिस्टम का टॉपिक भी कंप्लीट कर लिया है। ह्यूमन नर्वस सिस्टम में हमने सेंट्रल नर्वस सिस्टम को एकदम डिटेल में जाकर के पढ़ा था। ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड के बारे में हमने कई सारी अच्छी अच्छी बातें करी थी। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जितना आपके सिलेबस में है उतना मैंने आपको कल, मतलब कि प्रीवियस लेक्चर में कवर करवा दिया है। यानी कि हम अपने चैप्टर में इतना सब कुछ अब तक पढ़ चुके हैं, तो अब ज़रूरत है चैप्टर में थोड़े से और आगे बढ़ने की और एक नए टॉपिक को समझने की। और इसीलिए आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे reflex actions के ऊपर। अब देखो, होता यह है बेटा कि हमारी बॉडी में ना कुछ दूसरे इनवॉलेंट्री और Voluntary Actions भी होते रहते हैं। तो आज के इस लेक्चर में reflex actions को पढ़ने और समझने के बाद हम बात करेंगे डेफिनेटली इनवॉलेंट्री और Voluntary Actions के ऊपर भी। तो बस यही तो है हमारे आज के इस सेशन का टारगेट। होपफुली आप सभी को समझ में आया होगा। तो अब एक काम करते हैं अपने इसी टारगेट को अचीव करने के लिए, आइए करते हैं अपने सेशन की शुरुआत। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccesspathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट है और वो है आप सभी की सक्सेस। तो इसी अच्छी बात से हम शुरू करते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हम सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे reflex actions को, और हाँ उसके बाद में हम कुछ दूसरे इनवॉलेंट्री और Voluntary Actions को भी डिस्कस कर लेंगे। ओके, चलो आ जाओ फिर फटाफट से हम क्या करते हैं, आज के सेशन की कहानी को शुरू करते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि कहानी की शुरुआत कहाँ से होगी, reflex actions के बाद, और उसके बाद में हम बात करेंगे वॉलेंट्री एंड Involuntary Actions के ऊपर भी, ठीक है। अच्छा हाँ, एक छोटी सी जानकारी मैं आप सभी को यहाँ पर देना चाहती हूँ कि आ, इससे पहले कि हम reflex actions को पढ़ना शुरू करें, बेटा एक छोटा सा टॉपिक और बनता है टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स का, ठीक है। तो मैं ये चाहती हूँ कि सबसे पहले अपन ये छोटा सा जो टॉपिक है इसको अपन निपटा लेते हैं और फिर इसके बाद में आराम से बात करेंगे reflex actions के ऊपर, ठीक है। आ जाओ।
अब देखो बेटा, ऐसा है कि इस चैप्टर की तो अपन ने शुरुआत ही न्यूरॉन्स के साथ करी थी। अगर आपको याद हो, मतलब अगर क्या याद होना ही चाहिए, इस चैप्टर का जो पहला लेक्चर था, फर्स्ट लेक्चर, आई होप आप सभी बच्चों ने पहला लेक्चर लगा लिया होगा, देख लिया होगा, है ना। तो उस फर्स्ट लेक्चर में हमने क्या किया था, न्यूरॉन्स के ऊपर ही तो बात करी थी भाई। एक टिपिकल न्यूरॉन का स्ट्रक्चर मैंने आपको वहाँ पर अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया था, क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं, क्या क्या पार्ट्स होते हैं, एग्जैक्टली स्ट्रक्चर कैसा होता है, ये पूरा सब कुछ मैंने आपको समझा दिया था चैप्टर के पहले लेक्चर में, ठीक है। अब थोड़ा सा अपन एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। न्यूरॉन का स्ट्रक्चर आपने समझ लिया है ना, अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स के ऊपर। तो बेटा तीन तरह के न्यूरॉन्स होते हैं। कितने? तीन तरह के न्यूरॉन्स होते हैं, नाम आपके सामने लिखे हुए हैं। एक होते हैं सेंसरी न्यूरॉन्स, एक होते हैं मोटर न्यूरॉन्स और एक होते हैं रिले न्यूरॉन्स, ठीक है। तीन तरह के न्यूरॉन्स होते हैं। क्या क्या नाम है? Sensory neurons, motor neurons and relay neurons. आप अभी के लिए, फिलहाल के लिए जो इनके दूसरे दूसरे नाम हैं, जैसे कि सेंसरी न्यूरॉन्स को अपन रिसेप्टर न्यूरॉन्स भी बोलते हैं, मोटर न्यूरॉन्स को अपन इफेक्टर न्यूरॉन्स भी बोलते हैं, रिले न्यूरॉन्स को अपन कनेक्टर न्यूरॉन्स भी बोलते हैं। तो आप अभी के लिए, है ना, हमेशा के लिए बेटा नहीं बोल रही हूँ मैं, ठीक है, अभी के लिए आप क्या कर सकते हो, इनके जो दूसरे दूसरे नाम हैं इनको आप अवॉइड कर सकते हो। लेकिन हाँ, जैसे जैसे अपन आज के ही इस लेक्चर में आगे बढ़ते जाएंगे, ये दूसरे दूसरे नाम भी मैं आपको याद करवा दूंगी। दूसरे क्या, इनके तीसरे नाम भी होते हैं, <laughs> ठीक है, तो वो दूसरे तीसरे नाम भी मैं आपको याद करवा दूंगी, क्योंकि देखो ऐसा है कि पहली बार जो है आप अपने जीवन में टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स का टॉपिक पढ़ रहे हो। इसके पहले नाइन्थ में आपने टिश्यूज़ चैप्टर में नर्वस टिश्यू पढ़ा था, है ना, उसमें आपने थोड़ा बहुत न्यूरॉन्स के बारे में पढ़ा ही होगा। फिर आप टेंथ में आए, टेंथ में आकर के आपने फिर से क्या करा, प्रॉपर जो स्ट्रक्चर होता है एक न्यूरॉन का वो आपने अच्छे से समझा, और आप पहली बार अब क्या कर रहे हो, टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स का टॉपिक डील कर रहे हो। तो इसीलिए अभी के लिए मैं आपको बोल रही हूँ कि बस इतना ध्यान रखो कि तीन तरह के न्यूरॉन्स होते हैं, sensory, motor and relay neurons, ठीक है, नाम याद हो गए। अच्छा, अब दिमाग में एक और सवाल आएगा कि मैम ये करते क्या है? आपने नाम तो बता दिए, तीनों टाइप्स बता दिए, बट ये एग्जैक्टली करते क्या है? तो आ जाओ वो भी देख लेते हैं। भाई दिमाग में तुम्हारे सवाल आया तो उसका जवाब तो तुम्हें मिलना चाहिए ना, आ जाओ। लेकिन हाँ, समझने के लिए फिर हमें एक एग्जाम्पल लेना होगा, तो आ जाओ। एग्जाम्पल कुछ, कुछ इस तरीके का है कि मान लो ये मेरा हाथ है, मतलब मानना क्या है, हाथ तो मेरा है ही, ठीक है, <laughs> ये मेरा हाथ है, इसके यहाँ पर तुमको स्किन दिख रही होगी, सबको दिख रही है कि नहीं दिख रही है। अब बेटा हुआ ये कि यहाँ पर आकर के एक मक्खी बैठ गई है, ये मेरा हाथ, उसकी स्किन, और यहाँ पर एक मक्खी आकर के बैठ गई है। अब आप बोलोगे कि मैम कभी आपके हाथ के ऊपर चींटी आके बैठती है, कभी बटरफ्लाई आके बैठ जाती है, कभी कभी कुछ आके बैठ जाता है, आज मक्खी आकर के बैठ गई। अब क्या करें बेटा, एग्जाम्पल तो देखो ऐसे ही यू नो रिलेटेबल टाइप के देने पड़ेंगे ना, तब तो तुम समझ पाओगे। ठीक है, तो ये मेरा हाथ है और यहाँ पर जो है बेटा एक मक्खी आकर के बैठ गई है। अब यहाँ पर जो मक्खी आकर के बैठी है बेटा, इसकी जानकारी कहाँ जाएगी? इसकी जानकारी जाएगी, अरे बताओ ना, अब तो पढ़ चुके हो ना, पिछले लेक्चर में अपन ने नर्वस सिस्टम का जो टॉपिक है वो कवर किया है कि नहीं किया है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? वहाँ पर ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड के बारे में चर्चा करी है कि नहीं करी है? तो अब तो तुम हंड्रेड परसेंट क्या कर सकते हो, इस सवाल का जवाब दे सकते हो ना कि यहाँ पर अगर मक्खी बैठी है तो इसकी जानकारी कहाँ जाएगी? इसकी जान, जानकारी जाएगी सीएनएस के पास, बोले तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पास, है कि नहीं? अच्छा, अब आप बोलोगे कि मैम सेंट्रल नर्वस सिस्टम में तो दो चीज़ें होती हैं, एक ब्रेन होता है, एक स्पाइनल कॉर्ड होती है ना, एक ब्रेन और ब्रेन की चोटी स्पाइनल कॉर्ड। तो यहाँ पर जो मक्खी बैठी है आ, इसकी जो जानकारी है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पास तो जाएगी, बट सेंट्रल नर्वस सिस्टम में भी एग्जैक्टली किसके पास, स्पाइनल कॉर्ड के पास या ब्रेन के पास? तो बेटा देखो, तरीका मैं आपको जो है समझा देती हूँ। सबसे पहले जो जानकारी होती है वो जाती सीएनएस में ही है। मक्खी क्या बेटा यहाँ पर आकर के कुछ भी क्यों ना बैठ जाए, सबसे पहले जानकारी कहाँ जाएगी, है ना? चाहो तो सपोज पैर पे आकर के मक्खी बैठ गई है, बेटा ज़रूरी तो नहीं है ना कि सिर्फ हाथ पे ही आकर के मक्खी बैठे, अरे पैर पे भी तो बैठ सकती है ना, है ना? तो सबसे पहले जानकारी कहाँ जा, जाती है, इंफॉर्मेशन सबसे पहले जाती है सीएनएस में, और सीएनएस में भी सबसे पहले कहाँ, स्पाइनल कॉर्ड में। फिर स्पाइनल कॉर्ड क्या करती है, जानकारी को भेजती है ब्रेन के पास, क्योंकि बेटा अल्टीमेटली ब्रेन ही तो होता है ना जो तमाम सारी जानकारियों को ले करके, इंफॉर्मेशंस को ले करके उनकी प्रोसेसिंग करता है, फिर कमांड जनरेट करता है, आप बोल सकते हो कि डिसीजन लेता है, है कि नहीं? सब कुछ तो जो है बेटा ब्रेन को ही करना है ना। तो ये बात सही है कि अगर यहाँ पर मेरे हाथ पे मक्खी आकर के बैठी है तो इसकी जानकारी जाएगी सीएनएस में, यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम में। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में भी कहाँ, सबसे पहले स्पाइनल कॉर्ड में, यहाँ पर होती है ना स्पाइनल कॉर्ड। फिर स्पाइनल कॉर्ड क्या करेगी, उस इंफॉर्मेशन को आगे बढ़ाएगी। जैसे कि अगर आपको आ, स्कूल में जो है कोई एप्लीकेशन देनी, सपोज आप लीव पर जा रहे हो, घर में कोई शादी ब्याह है, ठीक है, आपको छुट्टी चाहिए, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, अपनी एप्लीकेशन दोगे अपने क्लास टीचर को, ठीक है। क्लास टीचर क्या करेंगी, उस एप्लीकेशन को जो है आगे बढ़ाएंगी, आगे कहाँ, वाइस प्रिंसिपल के पास। फिर हो सकता है कि वाइस प्रिंसिपल भी क्या करे, आपकी वो एप्लीकेशन और आगे बढ़ा दे, बोले तो प्रिंसिपल मैम के पास, है ना। तो ये होता है। तो ठीक वैसे ही शरीर में जो भी कुछ चल रहा है उसकी जानकारी सबसे पहले कहाँ जाएगी, सीएनएस में।
सीएनएस में भी सबसे पहले कहाँ? स्पाइनल कॉर्ड में। फिर स्पाइनल कॉर्ड क्या करेगी? जानकारी आगे बढ़ा देगी, किसको? ब्रेन को दे देगी। फिर ब्रेन क्या करेगा? उस इन्फॉर्मेशन की प्रोसेसिंग करेगा, वो पुराने कच्चे चिट्ठे निकालेगा कि अरे पिछले बार तो ये मक्खी आकर के बैठी थी, अरे मक्खियाँ तो बहुत बुरी होती हैं, बीमारी फैलाती हैं, अरे इसको हटाना पड़ेगा, भगाना पड़ेगा। यानी कि ब्रेन ने जानकारी ली और जानकारी की you know processing करी और प्रोसेसिंग करने के बाद में डिसीजन क्या लिया? भाई हमारे पास डिसीजन मेकिंग स्किल्स होती हैं कि नहीं होती हैं, है ना? फ्रंटल लोब्स याद होगा आपको। तो ब्रेन ने डिसाइड किया है कि इसको हटाओ, ये तो बीमारी मतलब मक्खी अच्छी चीज़ तो होती नहीं। देखो कोई ऐसा इंसान है जिसको बोले कि देखो मक्खी तो मुझे पसंद है, है मैं तो अपने घर में मक्खियों को पाल के रखता हूँ, ऐसा कोई इंसान होता है क्या? नहीं होता है, है ना। तो सीधी सी बात है, ब्रेन ने डिसीजन लिया कि यार ये जो मक्खी आकर के बैठी हुई है ये अच्छी नहीं है, इसको भगाओ यहाँ से। भगाने का मतलब क्या है कि हमें अपने हाथ को ऐसे ऐसे करके, जैसे कि मेरे हाथ पे आके मक्खी बैठी है तो मैं क्या करूँगी, अपने हाथ को ऐसे ऐसे करके झटकारूंगी, शेक करूँगी ताकि जो मक्खी है वो यहाँ से उड़ जाए, है ना। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, मेरे जो इस हाथ की जो मसल्स हैं उनको कुछ कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करके कुछ करना पड़ेगा ताकि मेरा हाथ ऐसे ऐसे शेक हो और मक्खी यहाँ से उड़ जाए। तो बेटा ये जो मेरे हाथ की जो मसल्स हैं उनको कौन सिग्नल देने वाला है? भाई मेरे हाथ की मसल्स को क्या पता कि उनको जो है ना कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करना है ताकि मेरा हाथ ऐसे ऐसे हो और मक्खी उड़ जाए, कैसे पता? तो ब्रेन बताएगा ना। ब्रेन ने डिसीजन ले लिया कि मक्खी को भगाना पड़ेगा। अब कैसे भगाना पड़ेगा? तो फिर ब्रेन ये भी बोलेगा कि अरे भैया इस हाथ की जो मसल्स है ना, स्केलेटल मसल्स, उनसे बोलो कि जा करके रिलैक्स कॉन्ट्रैक्ट हो, कुछ तो हो, ताकि हाथ ऐसे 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 शेक हो और मक्खी उड़े। तो फिर ब्रेन का बेटा ये जो ऑर्डर है, ये जो कमांड है, ये कहाँ तक पहुंचेगा? ये पहुंचेगा मेरे इस हाथ की स्केलेटल मसल्स के पास। कैसे पहुंचेगा? देखो जानकारी ब्रेन तक गई कैसे थी, या मैं रीफ्रेम करती हूँ अपने क्वेश्चन को, जो इन्फॉर्मेशन है, जो सेंसरी इन्फॉर्मेशन है कि यहाँ पर मक्खी आकर के बैठी थी, ये ब्रेन तक कैसे पहुंची? स्पाइनल कॉर्ड ने आगे भेजी थी। ठीक वैसे ही ब्रेन ने जो डिसीजन लिया है, ब्रेन ने जो डिसीजन लिया है, जो उसका कमांड है बेटा, वो मेरे हाथ की स्केलेटल मसल्स के पास कैसे पहुंचेगा? तो स्पाइनल कॉर्ड के ही थ्रू। कि जैसे तुमने अपनी लीव की एप्लीकेशन दी क्लास टीचर को, क्लास टीचर ने वो आगे बढ़ा दी वाइस प्रिंसिपल को, वाइस प्रिंसिपल ने आगे बढ़ा दी प्रिंसिपल मैम को, फिर प्रिंसिपल मैम ने क्या करा, तुम्हारे लीव एप्लीकेशन को पढ़ा, कुछ सोचा, फिर इस, इसके बाद में उन्होंने डिसाइड किया कि चलो ठीक है बच्चे को लीव ग्रांट कर देते हैं, है ना, और उन्होंने साइन करके उस एप्लीकेशन पर, मतलब बेसिकली उन्होंने तुम्हारी जो छुट्टी है वो ग्रांट कर दी है और एप्लीकेशन पे जो है साइन कर दिया है। अब प्रिंसिपल मैम का जो ये डिसीजन है वो डायरेक्टली तुम तक तो नहीं पहुंचेगा, मतलब सीधे वो तुमको तो आकर के नहीं बताएंगे कि बेटा तुम्हारी छुट्टी मैंने मंजूर कर दी है, जाओ ऐश करो, ऐसा तो होगा नहीं। वो एप्लीकेशन फिर आगे बढ़ाएंगे किसको?
वाइस प्रिंसिपल मैम को, वाइस प्रिंसिपल मैम देंगी तुम्हारी क्लास टीचर को, क्लास टीचर फिर आपको बोलेंगी कि लो बेटा तुम्हारी छुट्टी ग्रांट हो गई है, जाओ एंजॉय करो। तो सेम बेटा पैटर्न जो है हमारी बॉडी में भी फॉलो होता है कि ब्रेन ने जो भी डिसीजन लिया है, ठीक है, ब्रेन ने जो भी डिसीजन लिया है, उस ब्रेन का जो डिसीजन है, जो कमांड है, वो इस हाथ की स्केलेटल मसल्स तक कैसे पहुंचेगा, तो स्पाइनल कॉर्ड ही आप बोल सकते हो कि उसी के थ्रू क्या होगा, जो कमांड है वो यहाँ तक पहुंचेगा ब्रेन का, ठीक है। तो आप ये समझ लो कि जो स्पाइनल कॉर्ड है वो एक तरीके से मैसेंजर का काम करती है, नॉट मैसेंजर बट हाँ यू नो एक कोऑर्डिनेटर का काम करती है कि हाँ जानकारी को ब्रेन तक पहुंचाना है, किसके थ्रू, स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू। जो भी टारगेट साइट है वहां तक ब्रेन का कमांड पहुंचाना है, कैसे, स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू। यानी कि स्पाइनल कॉर्ड बेटा कुछ कुल मिलाकर के कुछ भी बोलो है तो ज़रूरी है ना। हमें ऐसा लगता है कि वाइस प्रिंसिपल मैम या सर का कोई काम नहीं होता स्कूल में, लेकिन जब प्रिंसिपल कहीं बिजी रहते हैं, है ना, या कुछ छोटे बहुत डिसीजंस होते हैं तो वो वाइस प्रिंसिपल ही ले लेते हैं। तो ऐसा लगता है कि वाइस प्रिंसिपल का कोई रोल नहीं होता, बट रोल तो होता है जो प्रिंसिपल के एब्सेंस में फील होता है, ठीक है। चलो ओके, इतना तो तुम्हें क्लैरिटी मिल गई कि हाँ जो भी जानकारी है वो कहाँ जाएगी, सीएनएस में। कैसे, स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू ब्रेन के पास, ब्रेन प्रोसेसिंग करेगा जानकारी की, इसके बाद में ब्रेन का जो कमांड है वो पहुंचेगा कैसे, स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू ही, ठीक है। बट ये होगा कैसे, कैसे होगा? तो आप बोलोगे कि अरे मैम सिग्नल, भाई यहाँ पर मक्खी आकर के बैठी है, इसकी जो जानकारी है वो जानी तो है सीएनएस में, बट कैसे, सिग्नल के फॉर्म में। सिग्नल को अपन क्या बोलते थे, इम्पल्स। तो इम्पल्स के फॉर्म में बेटा क्या होगा, जानकारी आ, मेरे ये स्किन क्या है बेटा, एक सेंस ऑर्गन है ना भाई, हमारे पास पांच सेंस ऑर्गन्स होते हैं कि नहीं होते हैं। तो स्किन क्या है बेटा, जैसे कि आँख हो गया, नाक हो गई, कान हो गए, है ना, ये टंग हो गई, नोज हो गई, तो वैसे ही स्किन क्या है, ये भी तो अपना एक सेंस ऑर्गन ही तो है ना। तो सेंस ऑर्गन ने क्या करा बेटा, सेंस ऑर्गन का तो काम ही होता है स्टिमुलाई को सेंस करना। स्टिमुलाई मतलब क्या, किसी भी तरह का चेंज, तो चेंज को सेंस करना, स्टिमुलाई को रिसीव करने का काम किसका होता है, सेंस ऑर्गन्स का ही तो होता है। कैसे, तो बेटा ये बात मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि सेंस ऑर्गन पर पाए जाते हैं रिसेप्टर, और वही रिसेप्टर क्या करते हैं, किसी भी तरह के चेंज को सेंस करते हैं, यानी कि स्टिमुलस को रिसीव करते हैं। तो मेरी ये स्किन क्या है बेटा, सेंस ऑर्गन है, यहाँ पर बैठे होंगे रिसेप्टर, जैसे ही मक्खी आकर के बैठी, भाई यूजुअली तो मेरे हाथ के ऊपर मक्खी आकर के नहीं बैठती ना कि मैं बोलूँ कि देखो बेटा ये मेरी पेट है, इसका नाम है क्या, आ, इसका नाम है पिंकी और ये मेरे साथ ही चिपकी रहती है, ऐसा होता है क्या? नहीं, अभी अभी आकर के बैठी, तो ये क्या हुआ बेटा, ये चेंज ही तो हुआ ना। तो इस चेंज को हुआ क्या, मेरे स्किन पे प्रेजेंट रिसेप्टर्स ने सेंस कर लिया, मतलब कि उन्होंने स्टिमुलस रिसीव कर लिया।
ठीक है। और जब स्टिमुलस को रिसीव कर लिया जाता है, फिर इसके बाद में वो स्टिमुलस कहाँ जाता है? अरे न्यूरॉन के पास जाता है कि नहीं बेटा? ये पूरा वही है जो मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ आई गेस सेकेंड लेक्चर में, जब अपन इम्पल्स के जनरेशन, कंडक्शन, ट्रांसमिशन की बातें कर रहे थे ना, तो मैंने आपको ये सब वहाँ पर समझाया था। जैसे कि देखो एक बार फिर से बता देती हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आ, ये मेरा हाथ है, आ, चलो ठीक है, जैसा भी बन रहा है बनने दो। <laughs> और यहाँ पर जो है एक मक्खी आकर के बैठ गई है, मक्खी आकर के यहाँ पर बैठ गई है, ठीक है, कुछ इस तरीके से ऐसे आकर के बैठ गई है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, रुको इसको थोड़ा सा ठीक से मैं बनाती हूँ। This is my hand, hand की स्किन है, स्किन के ऊपर क्या है बेटा, रिसेप्टर्स लगे हुए हैं, स्किन के ऊपर ऐसे रिसेप्टर्स हैं, ठीक है। अब जैसे ही मक्खी आकर के बैठेगी, जैसे ही ऐसे ये मक्खी आकर के बेटा बैठेगी, रिसेप्टर्स क्या करेंगे, ये दिख रहा है आपको पिंक कलर के, आई होप ये कलर आपको दिख रहा हो बेटा, ठीक है। ये क्या है, ये सारे रिसेप्टर्स हैं और इनका काम ही क्या होता है, इनका काम होता है किसी भी तरह के चेंज को सेंस करना या स्टिमुलस को रिसीव करना, है ना। सो रिसेप्टर्स क्या करते हैं, दे सेंस चेंज, किसी भी तरह के चेंज को ये सेंस करते हैं, मतलब कि स्टिमुलस को ये रिसीव करते हैं, है ना। और ऐसा भी लिख सकते हो कि दे रिसीव स्टिमुलस। स्टिमुलस का मतलब ही क्या होता है बेटा, चेंज, ठीक है। चलो, तो जैसे ही मक्खी आकर के बैठेगी, रिसेप्टर्स क्या करेंगे, इस चेंज को सेंस कर लेंगे, मतलब कि स्टिमुलस को रिसीव कर लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद में जो स्टिमुलस रिसीव हुआ है बेटा, वो कहाँ जाएगा, तो यहाँ पर न्यूरॉन होगी, ठीक है, यहाँ पर कुछ इस तरीके से ऐसे न्यूरॉन होगी, ये न्यूरॉन होगी। इस न्यूरॉन, अच्छा ये न्यूरॉन जाएगी कहाँ तक, ये न्यूरॉन जाएगी बेटा आ, आप बोल सकते हो कि सीएनएस तक, ठीक है, ये न्यूरॉन जाएगी सीएनएस तक। आप बोलोगे कि मैम हाथ यहाँ है, सीएनएस यहाँ है, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक न्यूरॉन। हाँ बेटा, न्यूरॉन बहुत बड़े बड़े, मतलब बहुत बड़े नहीं, लंबे, सॉरी बड़े नहीं बोलना चाहिए मुझे, लॉन्ग बोलना चाहिए। न्यूरॉन्स जो होते हैं बेटा वो काफ़ी लॉन्ग सेल्स होते हैं, लंबे लंबे सेल्स होते हैं, ठीक है। तो ये आ, हाथ की जो स्किन है, सेंस ऑर्गन है, रिसेप्टर्स बैठे हुए हैं वहाँ पे, मक्खी आकर के बैठी, उन्होंने क्या करा, इस चेंज को सेंस कर लिया, स्टिमुलस रिसीव कर लिया। अब ये जो स्टिमुलस है बेटा, ये रिसेप्टर्स बोलेंगे कि भाई देखो, रिसेप्टर्स बोलते हैं कि देखो आ, हमारा काम क्या है, स्टिमुलस को रिसीव करना। अब हमने स्टिमुलस को रिसीव कर तो लिया है, लेकिन अब इसका हम करेंगे क्या, हम इसको आगे सरका देंगे। जैसे कि दिवाली के टाइम पर वो सोन पपड़ी का डब्बा आता है ना, तो अपन क्या करते हैं, मेहमानों से दे लेते हैं और फिर दूसरे मेहमान को पास ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पर भी वही होने वाला है कि रिसेप्टर्स क्या करेंगे, स्टिमुलस को रिसीव कर लेंगे और फिर इसके बाद में आगे बढ़ा देंगे कि भाई हम क्या करें इस सोन पपड़ी के डिब्बे का, हम क्या करें स्टिमुलस का, यानी कि अल्टीमेटली स्टिमुलस कहाँ जाएगा बेटा, वो जाएगा इस न्यूरॉन के पास, ठीक है। ये न्यूरॉन देखो कहाँ से कहाँ जा रही है, ये न्यूरॉन जा रही है, जा रहा है, कुछ भी बोल लो, <laughs> ठीक है। ये जो न्यूरॉन है ये अल्टीमेटली कहाँ जाएगा, ये जाएगा बेटा सीएनएस के पास, ठीक है। अब हुआ ये, हुआ ये कि जो आ, क्या बोलते हैं स्टिमुलस है वो कहाँ आ गया है, स्टिमुलस आ गया है इस न्यूरॉन के पास। दिस इज स्टिमुलस, ठीक है। ये क्या है, ये स्टिमुलस है और ये आ चुका है कहाँ, तो इस न्यूरॉन के पास। और जैसे ही न्यूरॉन के अंदर या न्यूरॉन के पास स्टिमुलस आता है बेटा, इंपल्स जनरेट होती है कि नहीं, फिर तो जैसे ही रिसेप्टर आगे बढ़ाएंगे इस स्टिमुलस को, देंगे किसको, इस न्यूरॉन को। जैसे ही न्यूरॉन के पास बेटा वो स्टिमुलस आएगा, न्यूरॉन में इंपल्स जनरेट हो जाएगी और फिर वो इंपल्स जनरेट होकर के इस न्यूरॉन के एक्सॉन के अलोंग रन करेगी, मतलब वही आप बोल सकते हो कि कंडक्शन होगा, फिर इसके बाद में ट्रांसमिशन होगा, है ना। तो इन जनरेशन, कंडक्शन, ट्रांसमिशन आप सबको पता ही है। तो देखो यहाँ पर स्टिमुलस आ चुका है। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, इंपल्स जनरेट हो जाएगी, ये बन गई क्या, देखो इंपल्स बन गई, ठीक है। ये पर्पल कलर की क्या है बेटा, ये बन गई इंपल्स, ठीक है। अब ये इंपल्स ट्रैवल करेगी यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, और अल्टीमेटली कहाँ पहुँच जाएगी बेटा, ये इंपल्स पहुँच जाएगी सीएनएस में, ठीक है। इंपल्स कहाँ पहुँच गई, सीएनएस में पहुँच गई। अब सीएनएस में क्या होता है बेटा, सीएनएस में फिर से आपको एक तरह के न्यूरॉन्स देखने को मिलेंगे। सीएनएस में आपको एक तरह के न्यूरॉन्स देखने को मिलेंगे जिन्हें हम पता है क्या बोलते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं रिले न्यूरॉन। ये जो न्यूरॉन आपको दिख रहा है, ये वाला जो सेंसरी इंपल्स को सेंस ऑर्गन से सीएनएस तक लेकर के आया है, इसे हम बोलते हैं बेटा सेंसरी न्यूरॉन। मुद्दा तो यही है ना कि मैम ये तीन तरह के न्यूरॉन्स होते क्या हैं, ये करते क्या हैं। तो वही चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ कि sensory neurons are those neurons which bring sensory impulses from sense organs to the CNS. Impulses को, सेंसरी इंपल्सेस को। अच्छा आप बोलोगे कि मैम आप सेंसरी इंपल्स क्यों बोल रहे हो, सिंपल इंपल्स भी तो बोल सकते हो ना। नहीं, मैं नहीं बोल सकती हूँ। क्यों? क्योंकि अभी जो इंपल्स सीएनएस के पास आ रही है बेटा, उस इंपल्स में जानकारी है। जानकारी क्या है कि हाथ पे मक्खी बैठी हुई है, सेंसरी इंपल्स है वो। मेरी बात समझ में आनी चाहिए आपको बेटा। मैं सेंसरी इंपल्स क्यों बोल रही हूँ? क्योंकि वो वो वाले इंपल्स है जो सेंस ऑर्गन, मतलब ये वो वाली इंपल्स है जिसमें कि एक जानकारी है। ये वो वाली इंपल्स है जिसमें कि एक जानकारी है। कौन सी जानकारी? वो जानकारी बेटा जो हमें सेंस ऑर्गन के जो रिसेप्टर्स हैं उन्होंने दी है। भैया आप खुद सोचो ना, सेंस ऑर्गन ये स्किन है, उसके ऊपर जो रिसेप्टर बैठे हुए थे उन्हीं ने तो क्या करा है, ये चेंज को सेंस किया है ना, स्टिमुलस को रिसीव किया है। फिर वो स्टिमुलस आगे गया न्यूरॉन में, इम्पल्स वहां पर जनरेट हुई। तो इम्पल्स तो है लेकिन उसमें क्या है, उसमें जानकारी छुपी हुई है। वो जानकारी किसने दी है? वो जानकारी दी है सेंस ऑर्गन ने। तो इसीलिए उस इम्पल्स को हम क्या बोलते हैं, सेंसरी इम्पल्स बोलते हैं, क्योंकि वो एक ऐसी इम्पल्स है जो अल्टीमेटली कहाँ से, मतलब उसका ओरिजिनेट कहाँ से हुई है, सेंस ऑर्गन से ही हुई है। तो सेंसरी इम्पल्स बेटा कहाँ से कहाँ जाएगी, सेंस ऑर्गन से सीएनएस तक जाएगी, और जो न्यूरॉन उसको लेकर के जाएगा ना उसको अपन बोलेंगे सेंसरी न्यूरॉन। ठीक है, तो मैं आगे लाके लिख भी दूंगी कि वाटर सेंसरी न्यूरॉन्स, ये वो न्यूरॉन्स होते हैं जो सेंसरी इंपल्सेस को सेंस ऑर्गन से सीएनएस तक लेकर के जाते हैं। ठीक है, अब सीएनएस में तुमको पता है ना, ब्रेन में तुमको पता है क्या होने वाला है, उस जानकारी को जो है कि प्रोसेसिंग की जाएगी, है ना। तो बेटा जानकारी की प्रोसेसिंग के लिए भी तो कुछ ना कुछ चाहिए ना, कोई ना कोई न्यूरॉन चाहिए है। तो सीएनएस में बेटा आपको जो ये न्यूरॉन दिख रहा है इसे हम बोलते हैं relay neuron. What do we call it? We call it relay neuron. ये रिले न्यूरॉन क्या करेगा बेटा, ये जानकारी जो आई है ना, जो सेंसरी इंपल्स आई है इसके पास, सीएनएस के पास या इस न्यूरॉन के पास, उस सेंसरी इंपल्स में जो जानकारी हो उस जानकारी की ये प्रोसेसिंग करेगा कि अच्छा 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 मक्खी आकर के बैठी, ओहो। फिर इसके बाद में क्या करेगा, अपने पुराने कच्चे चिट्ठे निकालेगा कि अरे पिछले बार मक्खी आकर के बैठी थी, हमको किसी ने बताया था कि मक्खी अच्छी नहीं होती है, इसको भगाओ। यानी कि इसने जानकारी की प्रोसेसिंग करी। रिले न्यूरॉन ने क्या करा है बेटा, जानकारी की प्रोसेसिंग करी है, और प्रोसेसिंग करने के बाद एक डिसीजन भी ले लिया है। क्या डिसीजन ले लिया है कि अरे इस हाथ की जो मसल्स हैं उनको बोलो ऐसे ऐसे करके कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करें ताकि हाथ ऐसे ऐसे शेक हो और मक्खी उड़ जाए। तो ना सिर्फ इसने इंफॉर्मेशन जो सेंसरी इंपल्स है वो रिसीव करी, इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग करी, बल्कि इसने रिले न्यूरॉन ने क्या करा है बेटा, डिसीजन भी ले लिया है। अब वो डिसीजन जो है बेटा वो आगे पहुंचेगा। कैसे पहुंचेगा, तो देखो ये हाथ है और सपोज ये हो गई हाथ की मसल। हम्म, रुको मैं काम करती हूँ, मुझे ना हाथ को थोड़ा बड़ा बनाना चाहिए था, चलो कोई बात नहीं अब बना देती हूँ। ये है मेरा हाथ, इतना मोटा सा, ठीक है, और ये हो गई हाथ की मसल।
ठीक है, ये हो गई मेरे हाथ की <coughs> मसल, हैंड मसल। सब कुछ टेढ़ा टेढ़ा हो रहा है ना। <laughs> ओके, तो अब इसने क्या करा है बेटा, रिले न्यूरॉन ने डिसीजन ले लिया है कि मतलब इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग करके डिसीजन ले लिया है कि भैया हाथ की जो मसल है ना उसको बोलो कि वो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करे ताकि ये हाथ ऐसे ऐसे शेक और मक्खी उड़ जाए। तो अब ये जो, अ, सी एन एस का जो ऑर्डर है, जो कमांड है बेटा, ये कहाँ तक पहुँचेगा? ये पहुँचेगा इस हाथ की मसल के पास। कैसे? तो बेटा यहाँ से एक और न्यूरॉन चलेगा, ठीक है, यहाँ से एक और न्यूरॉन चलेगा लाइक दिस। कलर चेंज करते हैं, ये यहाँ से एक और ऐसा न्यूरॉन चलेगा, ठीक है, जो अल्टीमेटली सीएनएस का जो ऑर्डर है, जो कमांड है, वो कहाँ लेकर के जाएगा? इस हाथ की मसल्स के पास लेकर के जाएगा, लाइक दिस, ठीक है। अब वही वाली बात है कि मैम सीएनएस का जो ब्रेन का जो कमांड है, जो ऑर्डर है कि मसल को जो है बोलो कि कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करे, ये जो कमांड है, ये जो ऑर्डर है, ये न्यूरॉन यहाँ तक लेकर के जा तो रहा है, बट कैसे? अगेन इम्पल्स के फॉर्म में। एक इम्पल्स यहाँ थी बेटा जो सेंस ऑर्गन से सीएनएस तक आई थी, उसको अपन ने सेंसरी इम्पल्स बोला था। क्यों? क्योंकि वो इम्पल्स में जो जानकारी छुपी हुई थी वो कहाँ से मिली थी? सेंस ऑर्गन से मिली थी। अब ये वाला न्यूरॉन जो सीएनएस से मसल्स तक, अ, यू नो सीएनएस का कमांड लेकर के यू नो जाएगा। हाँ, पहली बात तो ये देख लो कि ये वाला जो न्यूरॉन है बेटा, इसको अपन क्या बोलते हैं? इसको अपन बोलते हैं motor neuron. What do we call it? इस न्यूरॉन को अपन बोलते हैं मोटर न्यूरॉन। जैसे कि इसे अपन ने कहा था रिले न्यूरॉन, ठीक वैसे ही ये वाला न्यूरॉन जो सीएनएस का ऑर्डर या कमांड मसल तक लेकर के जा रहा है, इसे अपन क्या बोलेंगे? मोटर न्यूरॉन बोलेंगे। ठीक है, मोटर न्यूरॉन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये मोटर इंपल्स कंडक्ट करवा रहा है सीएनएस से टारगेट साइट जो भी है। यहाँ पर हैंड मसल है, हाथ की मसल है ना, तो अपन ये बोल देते हैं कि भैया इस न्यूरॉन को अपन बोलते हैं मोटर न्यूरॉन। क्यों बोलते हैं मोटर न्यूरॉन? क्योंकि ये मोटर इंपल्स को कैरी कर रहा है, अ, या लेके जा रहा है सीएनएस से लेकर के हाथ की मसल्स तक। अब आप बोलोगे कि मैम ये मोटर इंपल्स क्या होती है? बेटा मोटर इंपल्स मतलब वही वाली इंपल्स जिसमें कि छुपा हुआ है ब्रेन का कमांड, ब्रेन का ऑर्डर। जैसे सेंसरी इंपल्स होती है, मैंने क्या कहा, दो तरह की इंपल्सेस हो गई ना, एक हो गई सेंसरी, एक हो गई मोटर। सेंसरी इंपल्स में जानकारी छिपी थी जो सेंस ऑर्गन ने दी थी। अब जो मोटर इंपल्स है, मोटर इंपल्स वो वाली इंपल्स है जिसमें छुपा हुआ है क्या, ब्रेन का या सीएनएस का कमांड या ऑर्डर कि मसल्स को क्या करना है, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करना है।
तो इस वाले इंपल्स को अपन क्या बोलेंगे? मोटर इंपल्स बोलेंगे। तो what are motor neurons? These are those neurons जो मोटर इंपल्सेस को लेके जाते हैं सीएनएस से लेकर के टारगेट साइट तक। यहाँ पर अपना टारगेट साइट क्या है? तो हम बोलेंगे कि हाथ की मसल। आई बात समझ में? तो ये तीन तरह के न्यूरॉन्स बेटा आपको समझ में आए कि नहीं आए? यहाँ पर मैंने लिखा है कि नहीं लिखा है? यहाँ पे मैं अलग से मेंशन भी कर देती हूँ कि ये हो गई है आपकी मोटर इम्पल्स, ठीक है। और ये जो आपको न्यूरॉन दिख रहा है ये वाला, ये वाला, इसे अपन बोलेंगे सेंसरी न्यूरॉन। इसको अपन क्या बोलेंगे? सेंसरी न्यूरॉन, क्योंकि ये सेंसरी इंपल्सेस को लेकर के जा रहा है सेंस ऑर्गन से लेकर के सीएनएस तक। और इस न्यूरॉन को अपन क्या बोलेंगे? मोटर न्यूरॉन, क्योंकि ये मोटर इंपल्सेस को लेके जा रहा है सीएनएस से इफेक्टर तक। इफेक्टर मतलब क्या? वही टारगेट साइट है ना। इफेक्टर बेटा एक ग्लैंड भी हो सकता है, एक मसल भी हो सकती है, मतलब वो डिपेंड करता है कि ब्रेन अपना ऑर्डर किसको देना चाह रहा है। जिसको भी देना चाहता है ब्रेन अपना ऑर्डर, उसको अपन इफेक्टर बोल देते हैं। क्या बोलते हैं? इफेक्टर बोलते हैं, ठीक है। तो मोटर न्यूरॉन वो न्यूरॉन है जो मोटर इंपल्सेस को सीएनएस से इफेक्टर तक लेके जाते हैं। सेंसरी न्यूरॉन्स वो न्यूरॉन्स हैं जो सेंसरी इंपल्सेस को सेंस ऑर्गन से सीएनएस तक लेके जाते हैं। वहीं रिले न्यूरॉन्स क्या होते हैं? रिले न्यूरॉन्स बेटा वो न्यूरॉन्स होते हैं जो आ, इन दोनों ही टाइप की न्यूरॉन, और इसीलिए ये जो रिले न्यूरॉन्स है ना बेटा, इन्हें हम कनेक्टर न्यूरॉन्स भी बोलते हैं। मैंने क्या बोला भाई, तुमको सेंसरी और मोटर न्यूरॉन के बारे में समझ में आया ना कि सेंसरी न्यूरॉन वो न्यूरॉन है जो सेंसरी इंपल्सेस को सेंस ऑर्गन से सीएनएस तक you know लेकर के जाते हैं। मैंने क्या बोला कि सेंसरी न्यूरॉन्स वो न्यूरॉन्स हैं जो सेंसरी इंपल्सेस को सेंस ऑर्गन से सीएनएस तक लेकर के जाते हैं। वही मोटर न्यूरॉन्स क्या है? मोटर न्यूरॉन्स वो न्यूरॉन्स हैं जो मोटर इंपल्सेस को सीएनएस से इफेक्टर तक लेकर के जाते हैं। बट ये रिले न्यूरॉन्स का क्या मतलब है? तो बेटा रिले न्यूरॉन्स वो न्यूरॉन्स होते हैं जो इन दोनों ही तरह के you know neurons को आपस में कनेक्ट करने का काम करते हैं, और इसीलिए तो इनका दूसरा नाम क्या पड़ जाता है? कनेक्टर न्यूरॉन। ये कहाँ तुमको मिलेंगे रिले न्यूरॉन्स? ये तुमको मिलेंगे सीएनएस में। सीएनएस मतलब कहाँ? सिर्फ ब्रेन नहीं, स्पाइनल कॉर्ड में भी। बेटा यहाँ पर देखो मैंने ब्रेन नहीं लिखा है न यहाँ पर मैंने कोई स्पाइनल कॉर्ड लिखा है, यहाँ पर मैंने सीएनएस लिखा है। सीएनएस का मतलब क्या है कि यहाँ पर ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड मैं दोनों की ही बातें कर रही हूँ। तो रिले न्यूरॉन्स तुमको स्पेशली कहाँ मिलेंगे? सीएनएस में, मतलब कि ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड में। तो अल्टीमेटली यही क्या करते हैं रिले न्यूरॉन्स, इन दोनों ही तरह के न्यूरॉन्स को आपस में कनेक्ट करने का काम करते हैं। रिले न्यूरॉन्स ही होते हैं जो सेंसरी इंपल्सेस में जो जानकारी छुपी होती है उनकी प्रोसेसिंग करते हैं और फिर डिसीजन भी यही लेते हैं। फिर ये मोटर इंपल्सेस को कहाँ भेजते हैं? इफेक्टर तक भेजते हैं वाया मोटर न्यूरॉन्स। आई बात समझ में? चलो, तो ये एक छोटा सा बेटा कॉन्सेप्ट था टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स का। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो तीन तरह के न्यूरॉन्स के बारे में मैंने आपको बता दिया है, सेंसरी, मोटर एंड रिले। ठीक है, अब इनके कुछ दूसरे और तीसरे जो नाम होते हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। देखो, सेंसरी न्यूरॉन्स को बेटा अपन रिसेप्टर न्यूरॉन्स भी बोलते हैं। रिसेप्टर न्यूरॉन्स क्यों? क्योंकि एक तरीके से देखा जाए तो जो सेंसरी न्यूरॉन है वो क्या करता है, या सेंसरी न्यूरॉन जो है वो क्या करता है, वो स्टिमुलस को रिसीव करता है कि नहीं करता? भाई सेंस ऑर्गन पर जो रिसेप्टर्स लगे होते हैं उनका काम क्या होता है? स्टिमुलस को रिसीव करना, और रिसीव करने के बाद वो उसको आगे बढ़ा देते हैं ना, आगे कहाँ, न्यूरॉन को ही तो देते हैं। तो वो वाला न्यूरॉन जो स्टिमुलस को सबसे पहले रिसीव कर रहा है, जिसमें इम्पल्स जनरेट हो रही है, उसको अपन क्या बोल सकते हैं? सेंसरी न्यूरॉन, और आप उसको रिसेप्टर न्यूरॉन भी बोल सकते हो। ठीक है, चल, एफरेंट न्यूरॉन भी एक और नाम होता है। मैंने कहा था ना कि दूसरे क्या तीसरे नाम भी होते हैं। तो सेंसरी न्यूरॉन को रिसेप्टर न्यूरॉन बोल सकते हैं और एफरेंट न्यूरॉन्स भी बोल सकते हैं। एफरेंट का मतलब क्या है? आने वाला। इफरेंट का मतलब होता है जाने वाला, है ना। तो ये न्यूरॉन क्या कर रहे हैं? ये न्यूरॉन जानकारी को लेकर के आ रहे हैं ना सीएनएस तक, तो इसलिए एफरेंट न्यूरॉन भी बोल सकते हैं, रिसेप्टर न्यूरॉन भी बोल सकते हैं और सेंसरी न्यूरॉन भी बोल सकते हैं। ठीक है, so these often occur in sense organ, sense organ में पाए जाते हैं and receive stimuli by their dendrite. Dendrites के थ्रू क्या करते हैं? ये स्टिमुलाई को रिसीव करते हैं। The sensory neurons transmit impulses towards the central nervous system through their axons. कि अपने एक्सॉन मतलब डेंड्राइट से क्या करेंगे? स्टिमुलाई को रिसीव करेंगे, फिर इंपल्स वगैरह बनेंगे और फिर वही इंपल्स ये क्या करेंगे, ले करके जाएंगे कहाँ तक? सेंट्रल नर्वस सिस्टम की तरफ। ठीक है, चल फिर इसके बाद में हम बात करते हैं किसकी? मोटर न्यूरॉन्स की। तो इनको अपन इफेक्टर न्यूरॉन्स भी, उनको अपन एफरेंट बोलते हैं, ठीक है ना, इनको अपन इफरेंट या इफेक्टर न्यूरॉन्स भी बोल सकते हैं। सो मोटर न्यूरॉन्स क्या करते हैं? The dendrites of these neurons synapse with axons of the sensory neurons in central nervous system. They transmit impulses from central nervous system towards effector. बस इतना याद रख लो कि मोटर न्यूरॉन्स क्या करते हैं, मोटर इंपल्सेस को सीएनएस से इफेक्टर्स तक लेके जाते हैं। इफेक्टर बोले तो मसल भी हो सकता है, कोई ग्लैंड भी हो सकती है, ठीक है। और ये स्टिमुलाई को बाद में रिस्पॉन्ड करते हैं। फिर इसके बाद में आते हैं रिले न्यूरॉन, जिनको अपन कनेक्टर न्यूरॉन्स भी बोलते हैं। ये कहाँ पाए जाएंगे? सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, बोले तो ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड में। They serve as links between sensory and motor neurons for distant transmission of nerve impulses. कि जब नर्व इंपल्सेस का दूर दूर तक क्या करना है ट्रांसमिशन, डिस्टेंट का मतलब होता है दूर, ठीक है ना, जब दूर दूर तक ट्रांसमिशन करना है तो उसमें क्या करते हैं, लिंक की तरह काम करते हैं। डन। चलो, तो ये तीन तरह के न्यूरॉन्स बेटा मैंने आपको बता दिए। यहाँ पर बढ़िया सा शानदार सा डायग्राम है, पिक्चर है, जो आपको इन तीनों ही टाइप के न्यूरॉन्स के बारे में थोड़ी सी और जानकारी देख रहा है कि यहाँ पर देखो ये स्टिमुलस है, ये तुम्हारी आंखों ने देखा। अब आंखों ने जो देखा है उसकी जानकारी सी एन एस तक कैसे पहुंचेगी, तो सेंसरी न्यूरॉन लेकर के जाएगा। सी एन एस में क्या होगा, रिले न्यूरॉन होगा, है ना। आ, मतलब बेसिकली यहाँ पर इस पिक्चर में शायद कोई डॉगी है, ठीक है, जिसको तुम्हारी आंखों ने देख लिया है, ठीक है, और ये जो जानकारी है कहाँ तक जाएगी, सी एन एस तक। कैसे, तो सेंसरी न्यूरॉन लेके जाएगा सेंसरी इम्पल्स के फॉर्म में, ठीक है। फिर उस इम्पल्स में जो जानकारी है उसको रिले न्यूरॉन क्या करेगा, प्रोसेस करेगा और जो है ना डिसीजन लेगा। क्या डिसीजन लेगा कि भैया जो आ, क्या बोलते हैं, जो वोकल कॉर्ड्स हैं, जो लिप्स हैं, इनको जो है मूव करवाओ, ठीक है। तो यहाँ पर इफेक्टर क्या हो गए, तुम्हारे वोकल कॉर्ड्स, तुम्हारे लिप्स, ठीक है। तो ये जो मोटर इम्पल्स है उसको मोटर न्यूरॉन सीएनएस से कहाँ तक लेके जाएगा, इफेक्टर तक, और जहाँ इफेक्टर तक ब्रेन का वो कमांड पहुंचा तो तुम्हारे मुंह से क्या निकलेगा, ओ माय गॉड ये डॉग क्या कर रहा है, ठीक है। चल, मतलब रिस्पॉन्स निकल जाएगा और कुछ नहीं। ये सारी बातें तुम्हें समझ में आ गई बेटा, ओके। अब अपन आ जाते हैं अपने मेन टॉपिक के ऊपर, and that is reflex action. ये टॉपिक बहुत ईजी है और बहुत ही बेसिक सा है और सवाल इसके ऊपर बन जाते हैं। मतलब अच्छी बात यह है कि टॉपिक इजी भी है और इसके ऊपर सवाल भी बन जाते हैं। मतलब इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि जो टॉपिक ईजी है, पढ़ने में आसान है, है ना, और उसी के ऊपर सवाल बन जाएंगे तो आराम से जो है हम उनको अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब अब अपन बात करते हैं बेटा reflex actions की। अब देखो reflex actions होते हैं क्या, यहाँ पर आपको दो एनिमेशंस चलते हुए नजर आ रहे होंगे मेरे पीछे। इन एनिमेशंस में एग्जैक्टली हो क्या रहा है, अगर आप इस वाले को ध्यान से देखोगे तो क्या हो रहा है, इस बंदे की आंख के पास जो है एक क्यू टिप लेकर के जो है आ रहे हैं, तो ये अपने रिस्पॉन्स में क्या कर रहा है, अपनी आंख ऐसे बंद कर रहा है, है ना। भाई ये तो अपने साथ भी होता है ना कि देखो ऐसा है कि reflex actions ऐसे नहीं कि आप बोलोगे कि मैम हमें क्या पता reflex actions क्या होते हैं, हमारी बॉडी में तो कभी नहीं हुए। ऐसा नहीं होता बेटा। मैं तुमको अभी के अभी क्या कर सकती हूँ, रिफ्लेक्स एक्शन जो है तुम्हारी बॉडी का तुमको ही जो है ना रियलाइज़ करवा सकती हूँ, या तुम्हारी बॉडी से अभी के अभी मैं रिफ्लेक्स एक्शन जो है ना परफॉर्म करवा सकती हूँ। कैसे? अगर मैं तुम्हारी आँख के पास, जैसे तुम चुपचाप बैठे हो, मुझे देख रहे हो, वीडियो देख रहे हो, ठीक है, और अचानक से मैं क्या करूँ, एक पेन तुम्हारी आँख के पास लेकर के आऊँ, तो तुम क्या करोगे, उस रिस्पॉन्स में अपनी आँख ऐसे बंद कर लोगे कि नहीं कर लोगे अचानक से? तो ये क्या हुआ, रिफ्लेक्स एक्शन। यहाँ पर बेटा एक नी जर्क एक्सपेरिमेंट होता है, ये उसी का एनिमेशन है। होता ये है कि इसमें एक इंसान को जो है ऐसे पैर नीचे लटका करके ऐसे बिठा दिया जाता है, ठीक है, और उसकी जो नी बोन होती है, है ना, जो नी बोन होती है उसके थोड़े से, मतलब जो जॉइंट है यहाँ पर नी जॉइंट, उसके थोड़े नीचे की तरफ यहाँ पर एक छोटे से हैमर से हिट किया जाता है, है ना बेटा। वो वाला हथौड़ा नहीं कि तुम सीधे कीलाई ठोक दोगे, वो नहीं करना है। नी जॉइंट के थोड़े से नीचे की तरफ एक छोटे से हैमर से क्या करते हैं, थोड़ा सा ऐसा हिट करते हैं। तो जैसे ही हिट करते हैं, पैर जो है बेटा देखो रिस्पॉन्स में क्या होता है, ऐसे आगे की तरफ जर्क लेता है।
जैसे कि यहाँ पर आँख के पास कुछ लेकर के आए तो रिस्पॉन्स में क्या हुआ, आँख ऐसे बंद हो गई। वैसे ही नी जॉइंट के थोड़े से नीचे की तरफ हड्डी में अगर एक हैमर से थोड़ा सा स्ट्राइक करते हैं, हिट करते हैं, तो पैर जो है आगे की तरफ देखो कुछ इस तरीके से ऐसे जर्क लेता है। ठीक है, ये क्या है, reflex एक्शन है। एक और देख लो, ये देखो एक छोटा सा बेबी है, ठीक है, उसके सोल में देखो डॉक्टर क्या कर रहे हैं, एक पेन चला रहे हैं, तो देखना रिस्पॉन्स में क्या होगा। रिस्पॉन्स में देखो बेबी का जो पैर है वो एक, एकदम ऐसे ऐसे हो जाएगा। ये तुम्हारे साथ भी होता है कि मान लो कि तुम ऐसे मस्त पैर फैला के बैठे हुए हो और किसी ने आके क्या करा, ऐसे तलवे में पैर में किसी ने ऐसे कुछ आके यू नो गुदगुदी कर दी, तो तुम, तुम्हारा पैर ऐसे रिस्पॉन्स में ऐसे फोल्ड नहीं हो जाता, तुम अपना पैर ऐसे खींच नहीं लेते हो। That is reflex action. तो आप बोलोगे कि मैम ये आपने एनिमेशंस तो दिखा दिए हैं, बट इन एनिमेशन से हमें ये समझ में नहीं आ रहा कि एग्जैक्टली reflex actions क्या होते हैं। देखो बेटा, reflex actions वो एक्शंस होते हैं जो तुम्हारी बॉडी से निकलते हैं in response to a stimulus. एक स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में तुम्हारी बॉडी जो एक्शंस परफॉर्म करती है उन्हें हम बोलते हैं reflex actions. तो आप बोलोगे कि मैम किसी स्टिमुलस के रिफ-, के रिस्पॉन्स में यदि बॉडी कोई एक्शन परफॉर्म कर रही है तो उसको हम नॉर्मल एक्शन बोल सकते हैं, उसको हम रिफ्लेक्स एक्शन क्यों बोलते हैं? क्योंकि बेटा ये जो एक्शंस तुम्हारी बॉडी परफॉर्म करती है ना, ये बहुत ही क्विक होते हैं, बहुत ही स्पॉन्टेनियस, इंस्टेंटेनियस आप बोल सकते हो, और इनवॉलेंट्री होते हैं, ऑटोमेटिक भी आप इनको बोल सकते हो। अब आप बोलोगे कि मैम ये आपने क्या-क्या वर्ड बोल दिए, कुछ समझ में ही नहीं आया। देखो मैं बताती हूँ, मैंने reflex actions के लिए दो तीन चीज़ें ही बोली हैं। reflex actions के लिए मैंने दो तीन चीज़ें ही बोली हैं। एक बोला है कि ये बहुत ही क्विक होते हैं, बहुत ही स्पॉन्टेनियस होते हैं, ठीक है, बहुत ही आप बोल सकते हो कि यू नो ऑटोमेटिक टाइप के हो जाते हैं, अपने आप हो जाते हैं। और इसके लिए एक और वर्ड है बेटा, इनवॉलेंट्री। इनवॉलेंट्री का मतलब समझते हो, जो बिना सोचे समझे हो जाए। तुम्हारी आंख के पास अगर मैं तेज़ी के साथ कोई ऑब्जेक्ट लेकर के आऊँ तो तुम अपनी आंखें ऐसे बंद कर लोगे। तो इसके लिए तुमने सोचा था क्या कि आंख के पास मैडम कुछ लेकर के आ रही हैं, ओ माय गॉड अगर ये और क्लोज आ गया तो ये हमारी आंखों को चुभ सकता है, हर्ट कर सकता है, तो हमें अपनी आंखें बंद करनी चाहिए कि नहीं करनी। क्या ऐसा तुमने कुछ भी सोचा? तुमने क्या करा, अपनी आंखें ऐसे बंद कर ली। तो ये बहुत ही क्विक हुआ ना, बहुत ही स्पॉन्टेनियस हुआ, इसमें ये मतलब अपने आप हो गया, तुम्हें इसमें सोचने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, तुमने सोचा नहीं बेटा, तुमने लिटरली यहाँ पर अपना दिमाग नहीं लगाया है। तो ऐसे एक्शन को अपन क्या बोलेंगे, in response to a stimulus reflex action बोलेंगे। Quick, spontaneous, automatic and involuntary. ऐसे एक्शंस जब बॉडी परफॉर्म करती है किसी स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में, ऐसे एक्शन को अपन क्या बोलते हैं, reflex एक्शन। जैसे कि एक गरम प्लेट या कोई गरम बर्तन रखा हुआ है, या सपोज़ कोई मतलब हाँ चलो ठीक है, एक गरम बर्तन रखा हुआ है, ठीक है। गलती से क्या हुआ, मैंने मुझे नहीं पता था कि वो बर्तन गरम है, है ना। कई बार ऐसा होता है अक्सर में, क्योंकि अपन किचन में घुसते नहीं ना बेटा, है ना, मतलब मैं तो नहीं घुसती हूँ, तुम भी नहीं घुसते हो किचन में, बस खाने के लिए घुसते हैं, कभी बनाने का हमें ऐसा कोई मन करता ही नहीं है, ठीक है। तो अधिकतर क्या होता है, हम सिर्फ हम सिर्फ किचन में खाने जाते हैं, किचन में एग्जैक्टली क्या चल रहा है हमें उसका कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। तो अब मम्मा किचन में काम करती हूँ, उनको पता है कि हाँ यार यहाँ पर ये गर्म बर्तन रखा हुआ है, यहाँ पर ये रखा हुआ है, ये करता। अब हुआ ये कि हम गए और अचानक से यहाँ पे एक गर्म बर्तन था और हमें पता नहीं था कि वो गर्म है, हमने उसको जा कर के छू लिया। जैसे ही छूते हैं बेटा, with in fraction of seconds हम अपने हाथ को वापस ऐसे विड्रॉ कर लेते हैं कि टच हुआ, एहसास हुआ कि गर्म है, वापस से क्या करो, उसको अपने हाथ को ऐसे हमने खींच लिया, विड्रॉ कर लिया। अब ये जो बेटा तुम्हारा you know आप बोल सकते हो कि एक्शन था जो तुम्हारी बॉडी ने परफॉर्म किया है, ये क्विक था कि नहीं था, ये स्पॉन्टेनियस था कि नहीं था, ये अपने आप हुआ कि नहीं हुआ, क्या इसमें तुमने दिमाग लगाया, क्या तुमने इसमें सोचा कि अरे यार मैंने हाथ रखा इस बर्तन पर, कुछ गरम गरम सा तो लग रहा है, क्या करना चाहिए, हाथ हटा लेना चाहिए, अगर हाथ हटा लेंगे तो क्या ही हो जाएगा, क्या हाथ नहीं हटाना चाहिए, और अगर हाथ हमने नहीं हटाया तो क्या होगा, क्या तुम इतना दिमाग लगाते हो क्या यार, इतनी सारी बातें तुम्हारे दिमाग में चलती है क्या? नहीं चलती है। जैसे तुम गर्म बर्तन टच करते हो, with in fraction of seconds क्या करते हो, अपने हाथ को विड्रॉ कर लेते हो कि अरे बाप रे तो गर्म था। तो इसमें तुमने सोचा क्या? नहीं, ये जो तुमने एक्शन परफॉर्म किया, जो तुम्हारी बॉडी ने एक्शन परफॉर्म किया है, वो इनवॉलेंट्री था। इनवॉलेंट्री का मतलब समझते हो ना, जो तुम्हारी इच्छा के बिना हो, जो तुम्हारी इच्छा के, तुम्हारे विल के अनुसार ना हो। आई बात समझ में? अपने आप हो गया, अपने आप जो ना तुम्हारा हाथ क्या होगा ऐसे वापस आ गया बेटा, तुमने विड्रॉ कर लिया। तो ये क्या हुआ, reflex एक्शन हुआ। तो reflex एक्शन बहुत ही quick, spontaneous, automatic and involuntary actions होते हैं जो बॉडी परफॉर्म करती है किसी गिवन स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में ही। ऐसा ही नहीं कि कभी भी जो है ना reflex actions हो रहे हैं कि कुछ नहीं भी है तो भी क्या कर रहे हैं, reflex actions हो रहे हैं, ठंडा बर्तन छुआ है फिर भी जो ना हाथ विड्रॉ कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता। कुछ ना कुछ तो स्टिमुलस होता है बेटा जिसके रिस्पॉन्स में reflex actions बॉडी जो है परफॉर्म करती है। अब स्टिमुलस आप सबको पता है कि किसी भी तरह का चेंज हो सकता है, जैसे कि तुम्हारे हाथ से गर्म बर्तन टच हुआ, नॉर्मली तुम्हारे हाथ की स्किन पर उतनी हीट नहीं आती है, अरे बर्तन गर्म है, तुमने उसको छुआ तो जो उसकी हीट थी तुम्हारे हाथ में आ गई है ना, तो नॉर्मली तुम्हारे हाथ में इतनी हीट कांटेक्ट में नहीं रहती है, जब गर्म बर्तन टच करा तब उतनी हीट तुम्हारे हाथ के you know skin के कांटेक्ट में आई, तो वो चेंज हुआ, चेंज इन टेम्परेचर, है ना। तो किसी भी तरह का चेंज क्या कहलाता है, स्टिमुलस कहलाता है। तो उस स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में जो है हमने reflex एक्शन किया।
ठीक वैसे ही यहाँ पर जो डॉक्टर गुदगुदी कर रहे हैं बच्चे के you know पैर में, गुदगुदी मतलब क्या, एक तरीके से टच। भाई नॉर्मली तो तुमको ऐसा कोई गुदगुदी नहीं करता रहता ना, जब करता है तो तुम्हें कुछ अजीब सा, मतलब कुछ डिफरेंट टच होता है, है ना, चेंज इन टच, तो वो भी क्या हो जाएगा बेटा, स्टिमुलस। तो उसके रिस्पॉन्स में बे-, बेबी का जो पैर है वो ऐसे फोल्ड हो जाएगा, ऐसे पीछे की तरफ वो खींच लेगा, लाइक that. आई बात समझ में? उसके अलावा आ, कुछ यहाँ पर देखो, यहाँ पर प्रेशर का वो है, स्टिमुलस है कि नॉर्मली तो तुम्हारे घुटनों के ऊपर कोई टक टक करके मारता नहीं है, अभी मार रहा है तो प्रेशर में चेंज आया, तो रिस्पॉन्स में क्या हुआ, पैर ऐसे आगे की तरफ बढ़ गया, ठीक है। और बेटा ये बहुत ही अपने आप होता है, मतलब इसमें इंसान को सोचना पड़ता ही नहीं है। तुम तो बस ये समझ लो कि देयर आर सर्टेन एक्शंस जो हमारी बॉडी परफॉर्म करती है जिसमें हमारा बेटा लिटरली ब्रेन इन्वॉल्व नहीं होता है। जैसे कभी-कभी हम कुछ लोगों को बोलते हैं ना कि कभी तो अपना दिमाग इस्तेमाल कर लिया करो यार, हर समय मजाक, हर समय you know मस्ती, अरे कभी तो अपना दिमाग, अब कभी तो अपने दिमाग से काम लो। क्यों? क्योंकि सबको पता है ना कि ब्रेन ही क्या करता है, अल्टीमेटली सारे डिसीजंस लेता है, जानकारी की प्रोसेसिंग करेगा, डिसीजन लेगा, मेजर माइनर हर तरह के डिसीजंस। तो हम बोलते हैं ना कि अरे ब्रेन को तो कभी ना कभी तो अपने दिमाग को इस्तेमाल कर लिया करो यार, लेकिन लिटरली बेटा हम सब, हम सभी के साथ, हम सभी की बॉडीज़ में कुछ ना कुछ ऐसे एक्शंस परफॉर्म होते हैं जिसमें कि लिटरली हम अपने ब्रेन को इन्वॉल्व करते ही नहीं हैं, और उन एक्शंस को हम बोलते हैं reflex actions. आप बोलोगे कि मैम ये बात समझ में नहीं आई। ये बात आपको इसलिए समझ में नहीं आई बेटा क्योंकि अभी तक रिफ्लेक्स एक्शन को परफॉर्म करने के लिए जो पाथवे फॉलो किया जाता है अभी तक मैंने आपको वो नहीं पढ़ाया है। वो पढ़ा दूंगी तो आपको यही मेरा स्टेटमेंट समझ में आ जाएगा। तुम तो बस ये समझ लो अभी के लिए कि reflex actions में बेटा ब्रेन इन्वॉल्व नहीं होता है। तो आप बोलोगे कि मैम ब्रेन के पास ही तो तमाम सारे सेंटर्स होते हैं, मैम ब्रेन ही तो क्या करता है, जानकारी की प्रोसेसिंग करता है, डिसीजन लेता है। अगर आप बोल रहे हो कि ब्रेन यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं है तो फिर ये रिस्पॉन्सेस कैसे जो है ना जनरेट हो रहे हैं, कैसे ये मतलब ये हो कैसे रहा है? तो बेटा जब कभी प्रिंसिपल एब्सेंट हो तो उनकी जगह पर जो मेजर डिसीजंस होते हैं, जो भी डिसीजंस होते हैं वो कौन लेता है, वाइस प्रिंसिपल लेता है कि नहीं लेता है? तो यहाँ पर भी यही हो रहा है कि इन you know actions में हम ब्रेन को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं। तो अगर ब्रेन इन्वॉल्व नहीं होगा तो फिर कौन होगा? ब्रेन की चोटी स्पाइनल कॉर्ड। कुछ देर पहले ही मैंने आपको बताया था कि सेंसरी जो इम्पल्स है वो सेंस ऑर्गन से कहाँ जाती है? सीएनएस में जाती है। सीएनएस में कैसे? तो सबसे पहले जानकारी जाती है या इम्पल्स जाती है स्पाइनल कॉर्ड के पास। स्पाइनल कॉर्ड फिर उस जानकारी को क्या करती है? ब्रेन तक पहुंचाती है।
लेकिन अभी reflex एक्शन में क्या होता है, थोड़ा सा जो रास्ता है बेटा चलने का वो थोड़ा सा बदल जाता है, बदल के जाता है, बस ये समझ, हाँ बदल ही लो, है ना। मतलब नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली तो अपन ने यहाँ पर देखा ना कि जो भी इम्पल्स है, सेंसरी इम्पल्स है, उसको सेंसरी न्यूरॉन सेंस ऑर्गन से कहाँ तक लेकर के जाएगा, सीएनएस तक। सीएनएस में आप बोल सकते हो कि स्पाइनल कॉर्ड, फिर वहाँ से कहाँ ब्रेन। ब्रेन क्या करेगा, उसमें वहाँ पर होते हैं रिले न्यूरॉन्स, जानकारी की प्रोसेसिंग करेंगे, डिसीजन बनाएंगे। तो फिर ब्रेन का जो डिसीजन है, जो कमांड है, वो मोटर इंपल्स के फॉर्म में मोटर न्यूरॉन कहाँ तक लेकर के जाएगा, इफेक्टर तक लेकर के जाएगा। ये अपन ने पढ़ा। लेकिन जब अपन बात करते हैं बेटा किसकी, reflex actions की, तो reflex actions में थोड़ा सा मामला अलग हो जाता है। क्यों अलग हो जाता है? क्योंकि reflex actions में हम ब्रेन को इन्वॉल्व करते ही नहीं है, प्रिंसिपल उस दिन एबसेंट होता है। तो वाइस प्रिंसिपल मैम से हम बोलते हैं कि भैया आप ही लो सारे डिसीजंस, यानी कि अब जो डिसीजंस लेगा वो कौन लेगा, स्पाइनल कॉर्ड। अब जो जानकारी जाएगी बेटा वो ब्रेन तक नहीं जाएगी। मतलब देखो सेंसरी न्यूरॉन, ठीक है, जो सेंसरी न्यूरॉन है वो सेंसरी इंपल्स को सेंस ऑर्गन से, मतलब जो सेंसरी न्यूरॉन है वो क्या करेगा, सेंसरी जो इंपल्स है उसको सेंस ऑर्गन से सीएनएस तक लेके जाएगा। लेकिन सीएनएस में कहाँ, स्पाइनल कॉर्ड तक ही। आप बोलोगे कि मैम ऊपर जो ब्रेन है उस तक नहीं, नहीं ब्रेन तक नहीं। होता यह है कि जो स्पाइनल कॉर्ड है ना, ये बोलती कि अरे ये जो सेंसरी इम्पल्स है इसमें जो जानकारी है, इस जानकारी के हिसाब से तो यार ऐसा स्टिमुलस है जिसके लिए बहुत ही जल्दी क्या करना होगा, रिस्पॉन्स करना होगा, अदरवाइज बॉडी को डैमेज हो सकता है। बात आई समझ में? मतलब तुम ये समझ लो कि जो स्पाइनल कॉर्ड है वो सिचुएशन की गंभीरता को समझ लेती है, क्योंकि अल्टीमेटली जो भी सेंसरी इम्पल्स है वो ब्रेन के पास कैसे जानी है, स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू ही जानी है। तो जैसे ही इम्पल्स पहुंचती है स्पाइनल कॉर्ड के पास, स्पाइनल कॉर्ड भी लाइक कि यार ये जो इम्पल्स में जानकारी छुपी हुई है, इस जानकारी के हिसाब से तो हमें ये समझ में आ रहा है कि तुरंत जो है रिस्पॉन्स करना पड़ेगा, अदरवाइज बॉडी को डैमेज हो सकता है। आप बोलोगे कि मैम ब्रेन में क्या दिक्कत हो गई है? बेटा दिक्कत कुछ भी नहीं है, दिक्कत बस इतनी सी है कि अगर ब्रेन तक बात पहुंचेगी ना, फिर ब्रेन उसकी प्रोसेसिंग करेगा, फिर वो कमांड जनरेट करेगा, ये तो उसमें टाइम लगने वाला है। कि अब तुमने गरम बर्तन टच किया है, तुम्हारे स्किन पर जो रिसेप्टर्स हैं उन्होंने चेंज को सेंस कर लिया है, स्टिमुलस को रिसीव कर लिया है। अब वो स्टिमुलस कहाँ जाएगा, वो जाएगा सेंसरी न्यूरॉन के पास, वहाँ पर इम्पल्स जनरेट होगी। फिर वो इम्पल्स सेंसरी न्यूरॉन कहाँ तक लेकर के जाएगा, सीएनएस यानी कि स्पाइनल कॉर्ड के पास। स्पाइनल कॉर्ड भेजेगी कहाँ, ब्रेन के पास। ब्रेन जो है उस इम्पल्स में जो जानकारी उसकी उसको वो करेगा, क्या बोलते हैं, डिकोड करेगा, प्रोसेसिंग करेगा कि अच्छा गरम बर्तन टच हो रहा है, अच्छा अच्छा कुछ टेम्परेचर में चेंज आया है, ओ हो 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 हो, पिछले बार जब ऐसा हुआ था तो हाथ जल गया था, क्या करना चाहिए, हाथ हटा लेना चाहिए क्या। मतलब तुम ज़रा सोचो ना कि ब्रेन काम तो बहुत करता है बट एक तरीके से ये कितनी लंबी प्रोसेस चल रही है।
ये तो वही वाली बात हो गई कि तुम्हारा जो वो तुमने देखी होगी मूवी मुन्ना, वो क्या बोलते हैं, मुन्ना भाई एमबीबीएस, कि पेशेंट को अभी के अभी फर्स्ट एड की रिक्वायरमेंट है, पेशेंट मर रहा है, लेकिन वो बोल रहे हैं कि नहीं पहले एडमि-, वो एडमिशन का फॉर्म भरो। अरे भैया हाथ गर्म बर्तन से टच हो रहा है, जल्दी रिस्पॉन्स शो करो। ब्रेन अगर इतना टाइम लगाएगा ना बेटा कि हाँ क्या करना चाहिए, हाथ हटा लेना चाहिए क्या, नहीं हटाएंगे तो क्या होगा, अरे तब तक तो यार हाथ ही जल जाएगा भाई। तो स्पाइनल कॉर्ड इस सिचुएशन की गंभीरता को समझ लेती है। वो बोलती है कि यार ये जो सेंसरी न्यूरॉन मेरे पास सेंसरी इंपल्स लेकर के आई है या आया है, इस इम्पल्स में जो जानकारी है उस जानकारी के हिसाब से बहुत ही क्विक रिस्पॉन्स शो करना होता है, अदरवाइज बॉडी को डैमेज हो सकता है। इसीलिए मैंने कहा था कि बेटा जो रिले न्यूरॉन्स है ना वो स्पाइनल कॉर्ड एंड ब्रेन दोनों में होते हैं। तो सेंसरी वो जो रिले न्यूरॉन्स है आपको दिख रहा है ये ग्रीन वाला, ठीक है, ये क्या है बेटा, रिले न्यूरॉन है। और ये जो आपको दिख रही है बेटा ये ब्रेन नहीं है, दिस इज स्पाइनल कॉर्ड। तो स्पाइनल कॉर्ड में भी क्या होते हैं, रिले न्यूरॉन्स होते हैं, और वो क्या कर लेते हैं, इम्पल्स में जो जानकारी है उसको प्रोसेसिंग कर लेते हैं और डिसीजन ले लेते हैं। क्या डिसीजन ले लेते हैं कि भैया हाथ की जो मसल है ना, हाथ की जो मसल है बाइसेप वगैरह, इसको बोलो कि ये कॉन्ट्रैक्ट करे। हाथ की जो मसल है ये वाली बाइसेप मसल, इसको बोलो कि कॉन्ट्रैक्ट करे ताकि हाथ क्या हो, पीछे की तरफ खींचे, विथड्रॉ हो जाए। तो अब ये जो स्पाइनल कॉर्ड में रिले न्यूरॉन था, इसने प्रोसेसिंग कर ली है जानकारी की, डिसीजन ले लिया है, और अब वो डिसीजन, अब वो जो डिसीजन है बेटा वो इम्पल्स के फॉर्म में कहाँ जाएगा, मोटर न्यूरॉन उसको लेकर के जाएगा मेरे इस हाथ की जो बाइसेप मसल है इसके पास, मतलब कि इफेक्टर के पास। तो जैसे ही जान, आ, ये क्या बोलते हैं, मोटर इम्पल्स पहुंची मेरे हाथ की ये बाइसेप मसल के पास, बाइसेप मसल ने क्या करा, कॉन्ट्रैक्ट किया, जिससे कि जो मेरा हाथ है वो ऐसे पीछे की तरफ आ गया, विड्रॉ कर लिया मैंने अपना हाथ और मेरा हाथ ज़्यादा जलने से बच गया। और ये जो पाथवे बेटा फॉलो किया गया है रिफ्लेक्स एक्शन को परफॉर्म करने के लिए, इसे हम बोलते हैं रिफ्लेक्स आर्क। क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्स आर्क। कई बार पूछते हैं कि भाई रिफ्लेक्स आर्क जो है बताओ कि क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं रिफ्लेक्स आर्क में, या रिफ्लेक्स आर्क कैसे बनती है, तो ये आपको बताना पड़ता है कि भाई रिफ्लेक्स आर्क में क्या होता है। एक आप बोल सकते हो कि, अ, सेंस ऑर्गन होता है जिसमें कि रिसेप्टर लगे होते हैं जो किसी भी तरह का स्टिमुलस को यू नो, अ, सेंस करते हैं। फिर इसके बाद में एक सेंसरी न्यूरॉन होता है, स्पाइनल कॉर्ड में जो है रिले न्यूरॉन होते हैं, फिर इसके बाद में, अ, मोटर न्यूरॉन होता है, और एक क्या होता है बेटा, इफेक्टर होता है। इफेक्टर मसल भी हो सकता है कोई, और आप बोल सकते हो कि ग्लैंड भी हो सकता है। तो मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? मैं आपको क्यों बोल रही थी बार बार reflex actions के लिए कि ये बहुत ही क्विक होते हैं, बहुत ही स्पॉन्टेनियस होते हैं, ऑटोमेटिक हो जाते हैं, इनवॉलेंट्री मतलब बिना सोचे समझे हमारी इच्छा के अनुसार हो जाते हैं, क्योंकि बेटा reflex actions में हम ब्रेन को इन्वॉल्व करते ही नहीं हैं।
ऐसा नहीं कि ब्रेन कभी भी क्विक डिसीजन नहीं ले सकता, वो भी ले सकता है, but most of the cases में we do not involve brain in reflex actions, क्योंकि reflex actions में हमेशा आप बोल सकते हो कि reflex actions हमेशा किसी ना किसी स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में ही शो करने पड़ते हैं, और जो रिस्पॉन्स है उसको बहुत ही क्विक होना पड़ता है। अगर ब्रेन को इन्वॉल्व कर लिया so it will take time, जानकारी की प्रोसेसिंग करने में, है ना, डिसीजन लेने में टाइम लगा देगा, इतना टाइम नहीं होता है। जैसे कि आँख के पास कोई पेन लेकर के आ रहा है, तो अब हम इस सिचुएशन को क्या करें, जानकारी को पहुंचाए कहाँ तक, ब्रेन तक। ब्रेन सोचेगा कि अच्छा आँख के पास कुछ आ रहा है, क्या करना चाहिए, आंखों को छोटा कर लेना चाहिए, आंखों को बंद कर लेना चाहिए, या कोई फर्क नहीं पड़ा। अरे यार जब तक ब्रेन सोचेगा ना तब तक तो पेन आंख में घुस चुका रहेगा, आंख फूट चुकी रहेगी तुम्हारी। ऐसा ना हो, इसीलिए स्पाइनल कॉर्ड बोलती है कि भैया गंभीरता को समझो, ये एक ऐसा, अ, स्टिमुलस है जिसके लिए क्विक रिस्पॉन्स चाहिए है। और फिर स्पाइनल कॉर्ड में जो रिले न्यूरॉन्स होते हैं वो प्रोसेसिंग करते हैं, मोटर इम्पल्स, अ, बेसिक, हाँ इसके बाद में मतलब वही डिसीजन लेते हैं, फिर वो डिसीजन स्पाइनल कॉर्ड का डिसीजन मोटर इम्पल्स के थ्रू मोटर न्यूरॉन कहाँ तक लेके जाते हैं, तुम्हारी आंखों तक, और तुम्हारी आंखें क्या करती हैं फिर बंद हो जाती हैं, ताकि जो भी आ रहा है वो तुम्हारी आंख में ना घुस जाए। ठीक है, चलो आ जाओ अब अपन पढ़ लेते हैं। A reflex action may be defined as a spontaneous, automatic and mechanical response to a stimulus acting on a specific receptor without the will of an animal. Without the will of an animal का मतलब यही है कि involuntary actions होते हैं वो, ठीक है। The receptors present, अच्छा हाँ, अब आपको ये लग रहा होगा कि मैम ठीक है आ गया समझ में reflex actions क्या होते हैं। ये वो, अ, एक्शंस होते हैं जो क्विक, स्पॉन्टेनियस और इनवॉलेंट्री और ऑटोमेटिक होते हैं और किसी ना किसी स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में ही होता है, और इसमें अपन ब्रेन को इन्वॉल्व नहीं करते हैं। स्पाइनल कॉर्ड के लेवल पर ही क्या होता है, पू-, पूरा मामला सुल-, अ, अपन सुलटा लेते हैं, ठीक है। बट अब दिमाग में चल रहा होगा ना कि मैम क्यों reflex actions क्यों चाहिए हैं, तो इसका रीज़न भी मैंने आपको अभी भी बताया कि कुछ स्टिमुलाई ऐसे होते हैं बेटा जिनके लिए रिस्पॉन्स क्विकली शो करना पड़ता है, ब्रेन को इन्वॉल्व करेंगे तो वो टाइम लगा देगा, ठीक है, और जितना टाइम वो लगाएगा उतने टाइम तक तो फिर डैमेज ऑलरेडी कॉज कर चुका रहेगा स्टिमुलस बॉडी को। So the receptors present on various body parts receive stimuli and transmit information in the form of nerve impulses to the central nervous system, है ना। जो रिसेप्टर्स होते हैं बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में, मतलब वही सेंस ऑर्गन्स के पास, वो स्टिमुलाई को रिसीव करते हैं और इसके बाद में जानकारी को वो ट्रांसमिट करते हैं in the form of nerve impulses. वो कहाँ जाते हैं? सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पास। Latter has various coordination centers where the information is processed. Latter का यहाँ पे मतलब क्या है बेटा? सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पास कई सारे सेंटर्स होते हैं जो जानकारी की जो है प्रोसेसिंग करते हैं और इसके बाद में वही डिसीजन बनाते हैं। The processing is done on the basis of information and the experiences already stored. जो प्रोसेसिंग है वो इसके बेसिस पे होती है कि भाई क्या जानकारी है और उसके उसके पीछे आ, क्या एक्सपीरियंस उससे जो है जुड़ा हुआ है, ठीक है। The message is then sent by coordination centers through motor neurons to appropriate regions of the body which accordingly respond and react. जैसे कि टेबल पर एक ग्लास पड़ा हुआ है, ठीक है, ग्लास में पानी है। अब मैंने उसे देखा, मतलब मेरी आईज ने आ, उसको देखा। अब मेरी जो आंखें बेटा, ये भी तो सेंस ऑर्गन्स ही तो है ना, ये जानकारी मेरी आंखें देंगी किसको, सीएनएस को। मतलब आंखों ने पानी और पानी का ग्लास देखा है, ये जानकारी कहाँ जाएगी, मेरे सीएनएस के पास जाएगी। कैसे? वही जो सेंसरी न्यूरॉन है वो सेंसरी इम्पल्स को ले करके जाएगा कहाँ तक, सीएनएस तक। मतलब पहले स्पाइनल कॉर्ड, इसके बाद में ब्रेन। अब ब्रेन क्या करेगा, ब्रेन इस इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग करेगा कि अच्छा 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 टेबल पर पानी का ग्लास रखा है, अच्छा अच्छा। आ, फिर इसके बाद में वो जो अपना वो होता है ना, क्या बोलते हैं, हाइपोथैलेमस, ठीक है, वो तुम्हें बताएगा कि अरे यार तुम तो प्यासे हो। मतलब कि भाई हाइपोथैलेमस में क्या होता है, थर्स्ट सेंटर होता है ना, तुम्हें प्यास लगवाता है। तो हाइपोथैलेमस तुमको बताएगा कि अरे यार पानी का ग्लास रखा हुआ है, अरे यार इंसान प्यासा भी है, तो तुमको प्यास लगने लगेगी। यानी कि अब ब्रेन में वो जानकारी गई, इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग हुई और फिर ब्रेन ने एक ऑर्डर या डिसीजन लिया। क्या डिसीजन लिया? इस बाइसेप मसल या इस हाथ की मसल्स को बोलो कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करें ताकि ये हाथ आगे बढ़ कर के पानी का ग्लास उठाए और तुम उसको पियो। ब्रेन ने ये डिसाइड किया है। तो फिर ब्रेन का ये डिसीजन मोटर इम्पल्स के फॉर्म में जो मोटर न्यूरॉन है वो ले करके कहाँ आएगा, इस हाथ की मसल्स के पास। मसल्स कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करेंगी, पानी का ग्लास उठेगा और अपन उसको पी जाएंगे, है ना। नॉर्मली ऐसे ही होता है कि कोई भी स्टिमुलस के लिए कुछ इस तरीके से ही रिस्पॉन्स जो है शो किया जाता है। बट जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर स्टिमुलस के लिए इतना स्लो रिस्पॉन्स बॉडी परफॉर्म करे, ये सही बात नहीं है, ठीक है। द रिसेप्टर्स, अच्छा ये सब तो हो गया था। The whole process takes some time, पूरी प्रोसेस टाइम लेती है। However, in certain situations, sensation requires immediate response as time used for processing may cause harm to the body. लेकिन कुछ सिचुएशंस में ऐसा होता है कि जो स्टिमुलस है उसके लिए क्विक रिस्पॉन्स देना पड़ता है, अदरवाइज क्या होगा, बॉडी को डैमेज हो सकता है। In such situation reflex actions occur, और ऐसी सिचुएशंस में ही reflex actions चाहिए होते। समझ में आई बात? Examples, blinking of eyes, movement of diaphragm during respiration. हमको ब्रीदिंग मैकेनिज्म पता है तो हमें पता है कि किस तरीके से जब अपन breathe in breathe out breathe out करते हैं तो कैसे हमारा जो डायफ्राम है वो ऊपर नीचे करता है, ठीक है। ब्लिंकिंग ऑफ आईज की अचानक से तुम किसी मतलब सड़क पे जा रहे हो, कचरा चला गया तो तुम क्या करते हो, अपनी आंखों को ऐसे बंद कर लेते हो, ठीक है।
तुम किसी मतलब तुम अपने घर में बैठे थे, अचानक से जो है तुमको किसी ने बाहर बोला, तुम्हारा दोस्त बाहर आया है कि भाई आजा, तो तुम एकदम से बाहर निकले, बाहर बहुत तेज़ धूप थी, तो तुम क्या करोगे, अपने आप अपने अपनी जो आँखें हैं उनको जो है ऐसा छोटा छोटा कर लोगे। क्यों? क्योंकि तुम जैसे ही बाहर निकले हो ब्राइट लाइट तुम्हारी आँखों के अंदर जा रही है। इतनी रोशनी वैसे तुम्हारी आँखों के अंदर नहीं जाती है, नहीं जानी भी चाहिए, लेकिन क्योंकि तुम अचानक से धूप में बाहर निकल गए तो तेज़ रोशनी, ब्राइट लाइट तुम्हारी मतलब आँखों में जाने लग गई। या बोल सकते हो कि जो amount of light entering into your eyes, वो अमाउंट जो है अचानक से बढ़ गया, तो वो तुम्हारे लिए क्या हो गया, चेंज हो गया, स्टिमुलस। बेटा स्टिमुलस का मतलब ही क्या होता है, कोई भी चेंज। जब तुम अपने घर में बैठे थे, ऐसा नहीं कि तुम अंधेरे कमरे में बैठे थे, लाइट तब भी जल रही थी, पर्दे हटे हुए थे, धूप बाहर से आ रही थी अंदर, लेकिन जितनी लाइट जानी चाहिए, जितने में तुम कंफर्टेबल हो, उतनी ही लाइट तुम्हारे आंखों के अंदर जा रही थी। लेकिन जैसे तुम बाहर निकले, ज़्यादा अमाउंट ऑफ सनलाइट जो है तुम्हारी आंखों के अंदर जाने लग गई, तो ये एक चेंज हो गया है ना, स्टिमुलस हो गया। और इस स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में तुमने क्या करा, अपनी आंखों को ऐसे छोटा छोटा कर लिया है ना, बंद कर लिया। तो बेटा ये क्या, ये तुम्हारा reflex एक्शन है। वैसे ही जब हम किसी रोशनी वाली जगह से एक अंधेरे कमरे में जाते हैं तो हम क्या करते हैं, अपनी आंखों को ऐसे मतलब ऐसे यू नो फाड़ लेते हैं, बड़ा बड़ा कर लेते हैं। क्यों? अब हम एक अंधेरे कमरे में गए हैं, वहाँ पर जो लाइट हमारी आंखों के अंदर जा रही है वो बहुत ही कम है, और अगर कम लाइट जाएगी तो हमें चीज़ें ठीक से दिखेंगे नहीं अंधेरे कमरे में। तो हमें अंधेरे कमरे में भी चीज़ें ध्यान से देखें दिखें, इसलिए हम क्या करते हैं, अपनी आंखों को ऐसे बड़ा बड़ा कर लेते हैं ताकि मोर अमाउंट ऑफ लाइट जो है हमारी आंखों के अंदर जाए और हमको चीज़ें दिखे, ठीक है। तो वो भी क्या है, reflex एक्शन है कि हमसे कोई कहने को, हमसे कोई ये करने के लिए नहीं बोलता कि आंखें फैला लो, आंखें बंद कर लो, कि आंखें ब्लिंक कर लो, कि जो है ना गर्म बर्तन है हाथ हटा लो, हमसे कोई नहीं कहता, वो अपने आप होता है, reflex Actions, ठीक है। विथड्रॉल ऑफ हैंड और foot every time it is suddenly pricked या पिंच्ड, किसी ने ऐसे पिंच कर दिया, ऐसे किसी ने सुई चुभा दी, तो अपन अपने हाथ या पैर को विड्रॉ करते हैं कि नहीं करते हैं। कोई नीडल टच हो जाए, कोई गर्म बर्तन टच हो जाए, कफिंग, यॉर्निंग है ना, जवाई लेते हैं, यॉन करते हैं, स्नीजिंग कि आप कुछ, आप बोल सकते हो कि कुछ इरिटेंट है जो आप बेसिकली आपने क्या करा, आपने सांस अंदर ली, हवा में क्या होता है कुछ इरिटेंट्स होते हैं, वो आपके नाक के अंदर चले गए, ठीक है, और जाकर के इरिटेशन कॉज करने लगे, मतलब वो आपके नाक नेजल चैम्बर का जो आपका एटमॉस्फेयर है उसमें वो चेंज लेके आ जाते हैं। चेंज मतलब स्टिमुलस, तो जैसे स्टिमुलस आया आपकी बॉडी क्या रिस्पॉन्स करती है, अच्छी, है ना, मतलब एक आप बोल सकते हो कि वो डिफेंसिव रिस्पॉन्स हो जाता है कि हाँ, तो जो आपने एयर इनहेल करी थी उसमें कुछ इरिटेंट्स थे जो आपके ने, नेजल चैम्बर में जाकर के उसका जो एटमॉस्फेयर है वो चेंज कर रहे थे, इरिटेशन कॉज कर रहे थे, तो आपकी बॉडी ने क्विक रिस्पॉन्स शो किया, अच्छी करके आपने छींक दिया ताकि वो इरिटेंट्स जो हैं वो बाहर निकल जाएं। That is reflex action. छींकने के पहले बेटा अपन सोचते नहीं कि छींके कि ना छींके, वो अपने आप हो जाता है, तुम चाहो चाहे ना चाहो, इनवॉलेंट्री, ठीक है।
A gentle strike below the kneecap while sitting with freely hanging legs kicks the leg forward. मतलब वही कि नीचे पैर लटक रहे हैं और नी जॉइंट के जो है नीचे थोड़ा सा किसी ने जेंटली मार दिया है तो पैर जो है आगे की तरफ ऐसे जर्क खा के मूव करेगा। इसको अपन बेटा नी जर्क रिफ्लेक्स बोलते हैं, ठीक है। Is another example of reflex action. Similarly water announcing the food, अच्छा हाँ, खाना देख के मुंह में पानी आ जाता है, that is also a reflex action. किसी ने कहा नहीं होता है कि खाना आ गया है मुंह में पानी लेके आओ, वो अपने आप बेटा देख करके जो है reflex actions अपने शुरू हो ही जाते हैं। ओके, अब reflex एक्शन में होता क्या है, what happens in a reflex action? In reflex action the fine tips यानी कि डेंड्राइट्स जो होती हैं रिसेप्टर्स की, सेंसरी न्यूरॉन्स की, quickly relay a message electric impulse via sensory nerves to the spinal cord. मतलब वही है कि जो रिसेप्टर से जो आप बोल सकते हो कि स्टिमुलस है, ठीक है, वो जाता है सेंसरी न्यूरॉन के पास, फिर सेंसरी न्यूरॉन क्या करते हैं, सेंसरी इंपल्स को लेके जाते हैं कहाँ तक, स्पाइनल कॉर्ड तक, ठीक है। ध्यान रखना यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, spinal cord. Okay, the spinal cord then sends information via motor nerves to effectors which show response. तो स्पाइनल कॉर्ड में क्या होते हैं, रिले न्यूरॉन्स होते हैं, वो जानकारी की प्रोसेसिंग कर लेते हैं, डिसीजन बना के मोटर इंपल्स के फॉर्म में भेज देते हैं कहाँ तक, इफेक्टर तक, वाया मोटर नर्व्स, ठीक है, या मोटर आप बोल सकते हो कि neuron. The path taken by nerve impulses in a reflex action is called nerve reflex arc. कि reflex एक्शन के टाइम पर जो नर्व इंपल्सेस पाथ फॉलो करती हैं उसी को अपन बोलते हैं रिफ्लेक्स आर्क, ठीक है। चलो, Thus, reflex actions generally involve spinal cord for quick response to specific stimulus. However, information put, uh, information input also goes on to the reach the brain where thinking process occurs. ठीक है, अब देखो ऐसा है, चलो ठीक है, पहले अभी ये, ये कंप्लीट कर लेते हैं अपन। The path taken by nerve impulses in a reflex action, उसको अपन क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्स आर्क बोलेंगे। पांच, हाँ, आपसे पूछा जाता है कि बताओ रिफ्लेक्स आर्क के क्या क्या कंपोनेंट होते हैं, तो पांच कंपोनेंट होते हैं बेटा। एक होता है रिसेप्टर। देखो बेटा, जब तक रिसेप्टर नहीं होगा तब तक चेंज को सेंस करने वाला कोई नहीं होगा, स्टिमुलस को रिसीव करने वाला कोई नहीं होगा, सो रिसेप्टर मस्ट है, ठीक है। It is a specific group of cells या organ, the neurons of which receive a stimulus and set up a sensory impulse, ठीक है। देन सेंसरी या एफरेंट नर्व है ना, आप बोलोगे कि मैम नर्व क्यों आ रहा है बेटा, जो कलेक्शन बनता है, जो बंडल बनता है सेंसरी न्यूरॉन्स का, उसी को अपन क्या बोलते हैं, सेंसरी नर्व बोलते हैं, ठीक है। तो आप चाहो तो यहाँ पर सेंसरी न्यूरॉन भी लिख सकते हो, नर्व लिखोगे न्यूरॉन लिखोगे, दोनों ही सही है, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो सबसे पहले आपके पास रिसेप्टर होना चाहिए जो स्टिमुलस को रिसीव करेगा, ठीक है, और सेंस करेगा। उसके बाद में होना चाहिए आपके पास सेंसरी न्यूरॉन जो क्या करेगा, सेंसरी इंपल्स को जो है सेंस ऑर्गन से स्पाइनल कॉर्ड तक लेकर के जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद में a portion of central nervous system, it is the spinal cord या ब्रेन। अब आप बोलोगे कि मैम इतनी देर से आपने बोला था कि सिर्फ जो है ना जो अपने reflex actions होते हैं उसमें अपन ब्रेन को इन्वॉल्व करते नहीं, उसमें अपन सिर्फ और सिर्फ स्पाइनल कॉर्ड को इन्वॉल्व करते हैं। लेकिन यहाँ पर लिखा है portion of central nervous system, brain या स्पाइनल कॉर्ड। मैम इसका क्या मतलब हुआ? तो बेटा देखो ऐसा है, बहुत देर से जो है अपन बुराई कर रहे हैं ब्रेन की कि ब्रेन जो है ना क्विक रिस्पॉन्सेज शो नहीं कर पाता है। ऐसा नहीं है, ब्रेन भी क्विक रिस्पॉन्सेज शो करता है इन सर्टेन सिचुएशंस। अगर आपको याद हो तो पिछले लेक्चर में जब अपन मिड ब्रेन पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि मिड ब्रेन आपके सिलेबस में इतना है नहीं, मैं आपको एक्स्ट्रा पढ़ा रही हूँ। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा वो ज़रूरी था। याद होगा मिड ब्रेन में होते हैं corpora quadrigemina, superior and inferior colliculi. Superior colliculi जो होते हैं वो आपके विजुअल रिफ्लेक्सेस को कंट्रोल करते हैं और जो इन्फीरियर कॉलिकुलाई होते हैं वो आपके ऑडिटरी रिफ्लेक्सेस को कंट्रोल करते हैं। याद आया? तो वहाँ पर अपन ने रिफ्लेक्सेस की बात करी थी कि किसी ने अगर आपका नाम पुकारा है तो आप क्या करोगे, तुरंत उसको ऐसे पलट के देखोगे, तो ये आपको ऑडिटरी रिफ्लेक्स है, ठीक है। अगर यहाँ से कोई आ, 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 मतलब क्या बोलते हैं, कोई बहुत ही स्टाइलिश सी बाइक जा रही है तो आप उसको ऐसे देखोगे कि नहीं, वो आपका विजुअल रिफ्लेक्स है। तो ऐसा नहीं है कि ब्रेन रिफ्लेक्सेस जो है ना आ, नहीं जनरेट कर सकता है, कर सकता है, but in in certain situations, most of the situations में स्पाइनल कॉर्ड ही होती है जो रिफ्लेक्स एक्शन परफॉर्म करती है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड। इट्स न्यूरॉन्स, मतलब वही रिले न्यूरॉन्स की यहाँ पर बात हो रही है। Analyze and interpret the sensory impulses and set up an appropriate motor impulse accordingly. Reflexes are termed spinal reflexes या cerebral reflexes. कि अगर स्पाइनल कॉर्ड ने रिफ्लेक्स एक्शन, मतलब स्पाइनल कॉर्ड यदि डिसीजन ले रही है तो उसको अपन क्या बोलेंगे, स्पाइनल रिफ्लेक्सेस। और अगर वही superior and inferior colliculi participate कर रहे हैं, मतलब कि ब्रेन पार्टिसिपेट कर रहा है, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, सेरेब्रल रिफ्लेक्सेस बोलेंगे। तो रिफ्लेक्स एक्शन भी बेटा दो तरह के होते हैं, सेरेब्रल एंड स्पाइनल, ठीक है। मोटर या इफरेंट नर्व, मतलब वही जो मोटर न्यूरॉन होगी बेटा वो क्या करेगी, मोटर इंपल्स को इफेक्टर तक लेके जाएगी स्पाइनल कॉर्ड से, ठीक है। फिर इसके बाद में इफेक्टर होता है, इफेक्टर मसल भी हो सकता है, कोई ग्लैंड सेल भी हो सकता है। हेयर इंपल्स टर्मिनेट हो जाती है and response occurs as per the instructions received from central nervous system, ठीक है। Okay, when our hand accidentally touches, ये वो जो हॉट प्लेट एक्सपेरिमेंट है उसी को यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है कि when our hand accidentally touches a hot object, heat is sensed by the thermoreceptor. Thermo बेटा रिसेप्टर का मतलब क्या है, वो रिसेप्टर जो टेम्परेचर, हीट है ना, थर्मो वर्ड कहाँ से आया, टेम्परेचर से। तो वो रिसेप्टर जो टेम्परेचर चेंज को सेंस कर लेते हैं उनको अपन क्या बोलते हैं, थर्मो रिसेप्टर्स बोलते हैं। Present in the skin of our hand, हाथ की जो स्किन होती है बेटा वहां पर होता है रिसेप्टर, कौन से, थर्मो रिसेप्टर, जो टेम्परेचर चेंज को को सेंस कर लेते हैं, ठीक है।
तो द स्टिमुलस जो है ट्रिगर करता है नर्व इम्पल्स कहाँ, सेंसरी न्यूरॉन में। फिर इसके बाद में मैसेज कहाँ जाता है, स्पाइनल कॉर्ड में। स्पाइनल कॉर्ड में आप बोल सकते हो कि रिले न्यूरॉन्स होते हैं, वो प्रोसेसिंग करते हैं और इसके बाद में जो भी डिसीजन है वो पास करते हैं किसको, मोटर न्यूरॉन को। मोटर न्यूरॉन क्या करेगा, आ, उसको लेकर के जाएगा कहाँ तक, हमारे हाथ की मसल्स के पास। मोटर न्यूरॉन मोटर इम्पल्स को लेके जाएगा कहाँ तक, हाथ की मसल्स के पास। जो हाथ की मसल होगी वो कॉन्ट्रैक्ट करेगी, pulls our hand away from the hot object. Such reflexes which involve spinal cord are called spinal reflexes. ठीक है, reflex actions जनरली इन्वॉल्व करते हैं स्पाइनल कॉर्ड को ही, हेंस मेजॉरिटी ऑफ रिफ्लेक्सेस जो होते हैं बेटा वो स्पाइनल रिफ्लेक्सेस ही होते हैं, बट हाँ कभी-कभी ब्रेन को भी इन्वॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, however there are some reflexes जहाँ पर ब्रेन भी इन्वॉल्व होता है, जिनको अपन बोलते हैं सेरेब्रल रिफ्लेक्सेस। फॉर एग्जाम्पल, जब ब्राइट लाइट हमारी आंखों पे फोकस होती है तो हम क्या करते हैं, अपनी आंखों को ऐसे छोटा छोटा सा कर लेते हैं, बंद कर लेते हैं, दैट इज सेरेब्रल रिफ्लेक्सेस, है ना। वो जो सुपीरियर कॉलिक्यूलाई होते हैं वो क्या करते हैं, तुम्हारे विजुअल रिफ्लेक्सेस को कंट्रोल करते हैं। तो अगर बहुत ही तेज रोशनी तुम्हारी आंखों में लगी तो तुम क्या करोगे, अपनी आंखों को बंद कर लोगे, दैट इज सेरेब्रल रिफ्लेक्स। आई बात समझ में? चलो ये देखो कुछ इस तरीके से हमारी जो प्यूपिल होती है वो हम ऐसे क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं ताकि कम लाइट जो है हमारी आंखों के अंदर जाए। Thus contraction of pupil of human eye in the presence of bright light is an example of cerebral reflex. Other examples of cerebral uh, reflexes are salivation at the sight या smell of food and peristalsis. कि खाना देख के ही मुंह में पानी आ गया, दैट इज सेरेब्रल रिफ्लेक्स। जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स होते हैं वो भी क्या होते हैं बेटा, सेरेब्रल रिफ्लेक्सेस ही होते हैं। बट हाँ, मेजोरिटी रिफ्लेक्सेस क्या होते हैं, स्पाइनल, और हाँ कुछ थोड़े बहुत जो सेरेब्रल होते हैं वो भी मैंने आपको बता दिए हैं। ठीक है, चलो अब सिग्निफिकेंस क्या है reflex actions का, तो overloading and over taxing of brain. बेटा हर चीज़ से तुमको देखो क्या करनी है, तुम्हारे ब्रेन को ही करनी है। प्यास लग रही है, खाना खाना है, पेट भर गया है, खाना खाना बंद करना है, कौन सा हार्मोन निकालना है, क्या कर, एवरीथिंग जो है बेटा तुम्हारा ब्रेन ही डिसाइड करता है। ठीक है, जो कुछ भी है तुम्हारा ब्रेन ही डिसाइड करता है। कहाँ गया, चलो यहाँ देखो, सब कुछ जो है तुम्हारा ब्रेन ही डिसाइड करता है अल्टीमेटली। ठीक है, तो यार ब्रेन भी तो कभी ना कभी काम करते करते बोलेगा ना कि यार ये इंसान कितना काम मुझसे करवाता है, पढ़ाई भी मैं करवाऊँ, है ना, इसको क्रिएटिविटी में मैं ही ला करके दूँ, सोचूं भी मैं, डिसीजन भी मैं ही लूँ, बहसबाजी भी मतलब वही लॉजिकल रीजनिंग <laughs> भी मैं ही करूँ, मैं सारे काम करूँ, यार ये क्या लाइफ है मेरी। तो ब्रेन को भी कभी कभी बेटा मतलब रेस्ट देना चाहिए। तो इसीलिए जो उसकी चोटी होती है स्पाइनल कॉर्ड, वो बोलती है कि यार क्यों जो है ना बार बार प्रिंसिपल को परेशान करो, मैं भी तो वाइस प्रिंसिपल हूँ, अरे कुछ डिसीजंस तो मैं भी ले सकती हूँ ना, आफ्टर ऑल रिले न्यूरॉन्स तो मेरे पास भी होते हैं ना, लाइक दैट। फिर इसके बाद में it results in quick response to otherwise harmful stimuli जो है वो ऐसी तैसी कर देंगे। ठीक है, इसके अलावा it has a survival value, सीधी सी बात है।
अब reflex actions बेटा यहीं तक थे। अब हम बात करते हैं अपने कुछ दूसरे involuntary actions and voluntary actions के ऊपर। देखो इनवॉलेंट्री का मतलब क्या है, जो आपकी विल के बिना हो जाए, ठीक है, मतलब जानवर, जानवर बोलो, इंसान बोलो, कुछ भी बोलो, ठीक है, जो हमारे विल के अकॉर्डिंग ना हो, अपने आप हो जाए, हमसे बिना पूछे, हमारी इच्छा के बिना हो जाए, उनको अपन बोलते हैं इनवॉलेंट्री। और जो हमारी इच्छा के अनुसार हो दैट इज वॉलेंट्री, ठीक है। तो Voluntary Actions तो आप देखो सभी को पता ही है, कोई उसमें बहुत बड़ी बात है नहीं। Voluntary Actions बेटा आप सभी को पता ही है, यहाँ पर मैं एक बार दिखा देती हूँ, ये देखो, voluntary muscular actions are performed by the animal with its will, उसकी इच्छा के अनुसार ही इंसान काम करता है। In each voluntary action the animal exercises its choice so that the same stimulus may receive different responses at different times depending upon the situation. For example, on seeing a snake in the way, अगर मान लो कि रास्ते में तुम्हें एक सांप दिख गया, अब वो तुम डिसाइड करोगे कि तुम्हें करना क्या है, तुम्हें उससे डर के भाग जाना है या तुम वहीं खड़े रहोगे, किसी और को बुलाओगे कि यार इसको पकड़ते हैं, या फिर तुम उसको वहीं के वहीं मार गिराओगे। तो उसमें तुमने डिसाइड किया है कि तुम्हें उस स्टिमुलस के अकॉर्डिंग कैसे रिस्पॉन्ड करना है, सोच समझ के तुमने वो काम किया। मैंने क्या बोला, Voluntary Actions जो होते हैं वो इंसान की इच्छा के अनुसार ही होते हैं, जैसा वो चाहेगा वैसा वो करेगा। ये एक सांप देख लिया, ठीक है, मान लो कि रास्ते में एक डॉग ही तुमको मिल गया, वो तुम पे भौंक रहा है, अब वो तुम्हारे ऊपर कि तुम उससे डर के वहां से भागोगे या तुम उसके पास जाकर के उसको ऐसे कुची कुची पुची पुची करोगे, मतलब उसको शांत करवाओगे, या फिर तुम अपने दोस्त को कॉल करोगे कि भाई इससे मुझे डर लग रहा है, इसको भगा यहाँ से, या तुम उसको पत्थर मार के वहां से भगाओगे। वो जो भी तुम करोगे वो तुम्हारी इच्छा पे डिपेंड करेगा, तुम उसको सोच समझ के करोगे। Those are called voluntary actions, ठीक है। All such actions are voluntary actions that are controlled by the cerebellum part of the hindbrain. Similarly, walking in a straight line, riding a bicycle, picking up a pencil are also voluntary actions controlled by cerebellum. This part of the brain is responsible for the precision of voluntary actions and maintains the posture. ये सब तो अपन ने पढ़ लिया था, ठीक है। अब इसके बाद में हम बात करते हैं किसकी, Involuntary Actions की। आप बोलोगे कि मैम reflex actions भी तो Involuntary Actions होते हैं, है ना। ये अपन ने देखा कि भाई एक, हमारी इच्छा है कि नहीं है, हमसे कोई नहीं पूछता है, वो अपने आप हो जाते हैं। तो क्या सारे ही Involuntary Actions reflex actions होते हैं? भाई देखो, reflex actions जो होते हैं वो Involuntary Actions होते हैं, लेकिन हमारी बॉडी में होने वाले जो बाकी Involuntary Actions हैं क्या वो भी reflex actions होते हैं? तो वैसा नहीं है। All reflex actions are involuntary actions, but all involuntary actions are not reflex actions, ठीक है। जैसे हमारी बॉडी में और भी तो कितने सारे Involuntary Actions चलते रहते हैं, जैसे कि पूरी एलिमेंट्री कैनाल में पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स होते रहते हैं, ठीक है, गैस्ट्रिक जूसेस निकलते हैं, हार्ट जो है लगातार बीट करता है, पंप करता है, फेफड़े काम कर रहे हैं, हर ऑर्गन अपना अलग-अलग काम कर रहा है, तो क्या वो सारे रिफ्लेक्स एक्शन है क्या? नहीं, वो Involuntary Actions हैं। तो फर्क है बेटा दोनों में, ठीक है। Involuntary actions are performed by the animal without its will These occur automatically and the animal has no choice in it. हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं रहता है। Such actions are meant for controlling and coordinating the functioning of the internal organs. कि internal organs में proper you know coordination and controlling होती रहे, इसलिए वो होते हैं। Many of these involuntary actions are controlled by the midbrain and the hindbrain. Regular हमारा हार्ट बीट कर रहा है, ब्लड प्रेशर हमारा जो भी चल रहा है, डायफ्राम का जो मूवमेंट है रेस्पिरेशन के टाइम पे, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स हो रहे हैं, सलाइवेशन, वॉमिटिंग, ठीक है, और जो भी विसरा का मूवमेंट हो रहा है, ये सब क्या है बेटा, Involuntary Actions हैं, ठीक है। अब एक बार बहुत पहले पूछा गया था Involuntary Actions और reflex actions के बीच में क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि डिफरेंस तो है, reflex actions Involuntary Actions है, बट सारे Involuntary Actions reflex actions नहीं होते हैं। तो क्या डिफरेंस है ये कभी-कभी पूछ लिया, एक बार पूछा जा चुका है, तो आ जाओ अपन एक बार उसको भी देख लेते हैं, ठीक है। Involuntary Actions के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये हम, हम अपनी इच्छा से इनको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, they can not be controlled by our will. Reflex actions जो होते हैं वो इतने सडन होते हैं कि हमें सोचने समझने का भी टाइम नहीं मिलता है। Involuntary Actions में हम बोलते हैं कि इनको कोई स्टिमुलस नहीं चाहिए होता है। सबसे मेन बात तो यही है बेटा, रिफ्लेक्स एक्शन हमारी बॉडी कब आ, करती है, जब कोई स्टिमुलस हो। स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में ही reflex actions क्या होते हैं, परफॉर्म किए जाते हैं बाय द बॉडी। लेकिन जो बाकी Involuntary Actions होते हैं वो तो अपने आप, वो तो उनको स्टिमुलस की जरूरत नहीं है। भाई हार्ट हमारा बीट कर रहा है, पंप कर रहा है, उसके लिए कौन सा उसको स्टिमुलस चाहिए है। गैस्ट्रिक जूसेस निकल रहे हैं, सारे ऑर्गन्स अपना अपना काम कर रहे हैं, उनको उसके लिए क्या स्टिमुलस की जरूरत है, कोई स्टिमुलस नहीं चाहिए, समझे। Involuntary Actions जो होते हैं they are regulated by the brain. Involuntary actions को सबसे बड़ा बड़ा डिफरेंस तो यही है ना कि reflex actions को कौन कंट्रोल करता है, स्पाइनल कॉर्ड, और जो दूसरे बॉडी के Involuntary Actions होते हैं उनको ब्रेन कंट्रोल करता है, ठीक है। तो यहाँ पर Involuntary Actions में कोई स्टिमुलस नहीं चाहिए होता है, reflex actions में चाहिए होता है। Reflex actions को कंट्रोल करती है स्पाइनल कॉर्ड, और बाकी जो Involuntary Actions है बॉडी के उनको कंट्रोल करता है कौन, ब्रेन। याद होगा आपको मेडुला ऑब्लोंगेटा, उसके बारे में मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में कि जितने भी बॉडी के Involuntary Actions हैं सब यही बैठ के कंट्रोल करती है, है ना। Involuntary Actions में एज सच कोई स्केलेटल मसल इन्वॉल्व नहीं होती है। इंटरनल ऑर्गन जो तुम्हारी स्मूथ मसल्स हैं वो इन्वॉल्व होंगी, लेकिन स्केलेटल मसल्स इन्वॉल्व नहीं होती हैं Involuntary Actions में। Reflex actions में स्केलेटल मसल्स इन्वॉल्व होती हैं। Involuntary Actions की यदि हम बात की जाए तो ये जिंदगी भर चलती हैं इंसान की बॉडी में। रिफ्लेक्स एक्शन बेटा इमरजेंसी सिचुएशन में ही आते हैं, मतलब कि अब तुम्हारा हाथ किसी गर्म बर्तन से टच हो रहा है, तुम अपने हाथ को वहां से विड्रॉ कर लोगे, बस हो गया, है ना। बार बार जिंदगी भर तो तुम अपने हाथ को विड्रॉ नहीं करते रहोगे ना। Involuntary एक्शन जिंदगी भर चलेंगे, हार्ट पंप कर रहा है तो वो करता ही रहेगा, लेकिन अगर तुमने गर्म बर्तन से अपने हाथ को विड्रॉ करा तो वो तुम एक ही बार करोगे, बार बार नहीं करोगे, ठीक है। So these actions are produced in response to one event of an emergency. Emergency के टाइम पे किसी स्टिमुलस के लिए रिस्पॉन्स होता है, इसके बाद में खत्म।
This action में भी क्विक और स्लो, Involuntary Actions क्विक भी हो सकते हैं, स्लो भी हो सकते हैं। ये तो बेटा बहुत ही क्विक होते हैं, हमेशा ही क्विक होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, हार्ट बीट कर रहा है, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हो, नी जर्क एक्सपेरिमेंट लिख सकते हो, ठीक है। अम, आप क्या बोलते हैं उसको, हाथ को जो आप इमीडिएटली विड्रॉल करते हो, आप वो वाला भी लिख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और आता है न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का। तो बेटा ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि जैसे कि हाँ अभी अपन ने वो पढ़ा ना, अ, हॉट प्लेट वाला, अ, एग्जाम्पल कि अगर कोई गर्म प्लेट टच हो रही है तुम्हारे हाथ से, ठीक है, तो जो तुम्हारी स्पाइनल कॉर्ड है वो क्या करेगी, रिल-, जो रिले न्यूरॉन है वहाँ पर जो है ना इम्पल्स पहुँचेगी, सेंसरी इम्पल्स, इन्फॉर्मेशन की प्रोसेसिंग होगी, एक डिसीजन बनाया जाएगा कि भैया हाथ को विड्रॉ करो। कैसे, तो हाथ की जो मसल है, है ना, उसको बोलेंगे कि भैया तुम कॉन्ट्रैक्ट करो, तुम्हारी जो बाइसेप मसल है उसको बोलेंगे कि भैया तुम कॉन्ट्रैक्ट करो ताकि जो तुम्हारा हाथ है वो वहाँ से विथड्रॉ हो जाए, हट जाए वहाँ से, ठीक है। तो वही है कि स्पाइनल कॉर्ड से क्या होगा, स्पाइनल कॉर्ड से, अ, आप बोल सकते हो कि, अ, जो मोटर न्यूरॉन है वो मोटर इम्पल्स को लेकर के जाएगी कहाँ तक, तुम्हारे हाथ की मसल के पास। तो बेटा होता क्या है, मोटर न्यूरॉन और जो तुम्हारे हाथ की जो मसल है इनके बीच में एक जंक्शन बन जाता है, ठीक है। यहाँ पर तुम अगर पिक्चर देखोगे, ये देखो, दिस इज मोटर न्यूरॉन, यहाँ देखो, आई होप तुमको ये कलर दिख जाए, ये दिख रही तुमको, ये है बेटा मोटर न्यूरॉन, ठीक है। और ये क्या है, ये सारे उसके एक्सॉन टर्मिनल हैं, ये सिनैप्टिक नॉब्स हैं, ठीक है। ये देखो, तो ये जो मोटर न्यूरॉन है बेटा, ये क्या कर रहा है, ये लेकर के आया है मोटर इम्पल्स, ये लेकर के आया है मोटर इम्पल्स कहाँ से, आ, हो सकता है कि स्पाइनल कॉर्ड से लेके आया हो अगर रिफ्लेक्स एक्शन हो रहा है तो, ठीक है, या अगर कोई नॉर्मल इनवॉलेंट्री एक्शन हो रहा है, आ, नहीं, नॉट इनवॉलेंट्री, मतलब मान लो कि बस इतना समझ लो कि हाँ ये जो मोटर न्यूरॉन है ये एक मोटर इम्पल्स लेकर के आया कहाँ तक, तुम्हारे ये हाथ की मसल के पास, ठीक है। तो ये देखो तुम्हारे हाथ की ये जो मसल है और ये जो मोटर न्यूरॉन है इनके बीच में बेटा कुछ इस तरीके का देखो क्या बन गया है, ऐसा जंक्शन बन गया है। इसको अपन बोलते हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। न्यूरो क्यों, क्योंकि इसमें मोटर न्यूरॉन है, मस्कुलर क्यों, क्योंकि उसमें तुम्हारे हाथ की मसल इन्वॉल्व है, ठीक है। तो मोटर न्यूरॉन और आप बोल सकते हो कि मसल के बीच में, ये आपकी एनसीईआरटी का बेटा डायग्राम है, ठीक है, जो जंक्शन बनता है उसको अपन क्या बोलते हैं, देखो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। ये क्या है, एक्सॉन ऑफ मोटर जंक्शन, ये, अ, एक मसल फाइबर है बेसिकली, ठीक है। और यहाँ पर जो है इसका क्लोजअप दिखाया जा रहा है कि किस तरीके से देखो ये क्या है, एक सिनैप्टिक नॉब है, मतलब ये आपको दिख रहे हैं कई सारे सिनैप्टिक नॉब, उसी को जो है इसका क्लोजअप दिखाया जा रहा है। ये सिनैप्टिक नॉब है, इसके अंदर देखो ये सारे क्या हैं, सिनैप्टिक वेसाइकल्स हैं, ये माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह हैं, ठीक है। और कुछ इस तरीके से जो है ना वो निकलेंगे न्यूरो निकलेंगे, ठीक है, मसल के जाकर के जो है ना एक्टिवेट कर देंगे, तो मसल जो है क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करेंगे डिपेंडिंग अपॉन क्या सिग्नल आया है वहाँ से, ठीक है। So a neuromuscular junction is a place in the body where the axons of motor nerve meet the muscle. ध्यान रखना बेटा, मोटर नर्व या मोटर न्यूरॉन ही लिखना, ठीक है। तो एक्सॉन्स ऑफ मोटर नर्व या neuron meet the muscle, thus transmitting messages from the brain which cause the muscle to contract and relax. कि ब्रेन का जो सिग्नल है उसको पहुंचाने के लिए जंक्शन बनता है। दैट्स इट। आज के इस सेशन में बेटा आप ये समझ लो कि हमने चैप्टर का एक मेजर पोर्शन कवर कर लिया है, ठीक है। मतलब आज तक के इस लेक्चर में हमने चैप्टर का एक मेजर पोर्शन कवर कर लिया है। आज अपन ने voluntary, involuntary actions, reflex actions सब कुछ हमने कवर कर लिया है। अब हम मिलेंगे अपने अगले लेक्चर में और वहाँ से हम शुरू करेंगे एंडोक्राइन सिस्टम। एंडोक्राइन सिस्टम भी बेटा दो लेक्चर्स का टॉपिक है। इसके बाद में आप ये समझ लो कि जो control and coordination in animals है ये टॉपिक हो जाएगा कंप्लीट, और फिर उसके अगले सेशन से हम बात करेंगे प्लांट्स के ऊपर। प्लांट्स का जो कॉन्सेप्ट है वो छोटा सा है, वो जल्दी हो जाएगा। तो आज के इस लेक्चर तक हमने इस चैप्टर का एक मेजर पोर्शन कवर कर लिया है। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए keep learning with definitesuccess Pathshala. Bye bye, have a great day.